मैं इस वक्त lallantop के स्टूडियो में हूँ। यहाँ पे एक साक्षात्कार हो रहा है।
lallantop की मेट्रो में आप सभी का स्वागत है।
बहुत बहुत स्वागत कीजिए Salma Sultan जी और वॉइस ऑफ मेट्रो के नाम से मशहूर Shammi Narang साहब का। Doordarshan चैनल नहीं था, एक इमोशन था।
शायद मैं टेंथ क्लास में था उस वक्त। घर आया तो बहुत एक्साइटेड था कि माँ से बात करूँगा या अब्बा जान को बताऊंगा कि आज Doordarshan हो गया है। जब अपने वालिद साहब से बात कर रहा था कि मैंने ये देखा, ये देखा, ये देखा, मेरी माँ ने बिल्कुल तवज्जो नहीं दी उस बात पे। उनका सिर्फ एक ही सवाल था, क्या तुमने सलमा जी को देखा?
इसने तीस साल में ये नहीं बताया इस किस्से के बारे में और lallantop में आप बता रहे हैं, तो बहुत बहुत शुक्रिया। <laughs>
जब पहली न्यूज़ रीडर के तौर पर नौकरी लगी, उस समय तनख्वाह कितनी मिलती थी?
ये पूछ के हमें क्यों हमारा दिल दुखा रहे हैं?
साड़ी का अंदाज था, उसमें आप पल्लू को दूसरी तरफ से लाके वी शेप में जो पहनती थी।
सारे राज आज हम आपको बता दें कि हम हमारा स्टाइल क्या था।
एक स्टाइल स्टेटमेंट शम्मी साहब आपका भी था, कलम का ढक्कन वापस लगा के यहाँ खोस लेते थे।
मेरा ख़ानदान ने भी मुझे कभी इस बात का यकीन नहीं किया कि आदमी पढ़ा लिखा है। तो एक तो यकीन दिलाना था कि देखिए ये कलम हमेशा साथ रखता हूँ, पढ़ा लिखा इंसान। <laughs> हाँ हाँ ये
आपकी आवाज़ न सिर्फ शम्मी जी दिल्ली मेट्रो में है, भारत के बहुत सारे जयपुर, मुंबई।
सुने कहा वो हिंदी है Shammi Narang, या या टेक हिम, वो बड़ा कैजुअली उन्होंने कह दिया।
जी।
तो मैंने कहा मैं नहीं काम करते हैं, उसमें हम लोग कहेंगे कि अगला स्टेशन रामपुर है, व्हाट एवर इट इज.
में कुछ हम्म।
पॉजेस जान के दिए गए, which he liked, he said this is what I wanted.
Hindi और अंग्रेजी की ऑडियंस की सेंसिबिलिटीज़ को लेकर के क्या अलग अलग जी।
बहुत अच्छा सवाल किया आपने। जैसे 1984 के राइट्स हुए, हिंदी में और अंग्रेजी में थोड़ा फर्क होता था। हम दंगों की बात कर रहे हैं तो हम कम करते थे, अंग्रेजी वाले लॉजिकल हैं, रिएक्टिव नहीं होंगे, तो इतना एक फर्क डाल दिया करते थे।
न्यूज़ के इतने वेरिएशंस हैं, कभी इनाग्रेशन है, कभी पॉलिटिकल न्यूज़ है, कभी किसी की डेथ है, कभी ट्रेजेडी है, तो you have to be very impartial and and very appropriate.
And impersonal.
Emergency को आप दोनों ने अपने नज़रों से कैसे देखा?
स्ट्राइक्स बंद हो गई थी सबसे पहले तो, सरकार के अगेंस्ट या सिस्टम के अगेंस्ट ये बातें नहीं करनी, और ये फर्क पड़ सकता आपको।
जो नारंग ने कहा कम और बेश, वो सही बात कही है।
अगर आपकी आवाज़ अच्छी है तो आपके प्रेम में सफल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
lallantop में हमसे ये पूछा जाएगा कि अगर किसी को पटाना हो तो आवाज़ कैसी होनी चाहिए। अभी भी कौन साहब है आपके जो इश्क में मायूस हो रहे हैं?
सौरभ त्रिपाठी।
हाँ, आप प्राइवेट कोचिंग लें नारंग से।
कसम से गारंटी है, एक के साथ दो फ्री मिलेंगे आपको।
हाँ।
<laughs>
कुलदीप जी ने और बच्चों ने हमसे बहुत अच्छे प्रश्न पूछे और हमने उसके पूरी ईमानदारी के साथ जवाब दिए। इसके साथ ही समाचार समाप्त होते हैं। नमस्कार।
Lallantop हमेशा इसी तरह बना रहे और लोगों की दुआएं बटोरता रहे। इसी के साथ समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।
नमस्कार, मैं कुलदीप सरदार। नहीं, ये 2017 का The Lallantop नहीं है, मेरे चेहरे से कंफ्यूज मत होइए। और आगे जो आप देखेंगे और सुनेंगे वो भी 1970, 1980 या 1990 के दशक का Doordarshan नहीं होगा, पर लोग वही होंगे, इसीलिए बातें उसी दौर की होंगी। आज Guest in the newsroom में हमारे साथ जो दो खास मेहमान हैं वो अपने समय के, या जिसको कहा जाता है कि जो Doordarshan का गोल्डन एरा था, जो गुजरा हुआ Doordarshan का ज़माना था, उसमें टीवी पर ख़बरों के सबसे बड़े चेहरे थे और वो एक नियत समय पर बड़ी शालीनता के साथ टीवी स्क्रीन्स पर हर रोज़ नुमाया होते थे और बहुत भावशून्य, लगभग भावशून्य होकर, इमोशनलेस होकर कोरी और सपाट खबरें वो पढ़ते थे। आप में से बहुत सारे नौजवान दर्शक अगर उन्हें नहीं जानते, नहीं पहचानते, तो एक बार अपने पिताजी से, अपनी माताजी से, अपने चचा जान से उनकी दीवानगी के किस्से, उनकी मकबूलियत का आलम पूछिएगा। मैं भी इन दोनों का नाम इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि दोनों का परिचय मुझे एक एक करके कराना है, और वो इसलिए भी क्योंकि Guest in the newsroom में बुलाने के लिए दर्शकों की मांग थी कि इन दोनों को साथ में बुलाया जाए। बहुत खुशनसीबी है हमारी। और हमारे एक दर्शक हैं राजेंद्र शर्मा जी, जिन्होंने आप में से एक एक के लिए ये रचना लिख करके भेजी है और उस रचना को परिचय की तरह ही लिया जाए, मैं उसको पढ़ देता हूँ। बात उन दिनों की है जब इक्का दुक्का घरों में ही होता था फाटकदार black and white television. रविवार को आने वाली पिक्चर देखने पूरा मोहल्ला पहुंचता था। टेलीविज़न वाले घर, अहाते में लगाया जाता टेलीविज़न और बिछाई जाती चटाइयाँ जिस पर बैठ पूरा मोहल्ला देखता पिक्चर। मध्यांतर में Salma Sultan बालों में लगाए गुलाब का फूल अपनी गंभीर आवाज़ में सुनाती समाचार। इस बीच टेलीविज़न वाले घर में बनाई जाती चाय और सबको पार्ले जी के दो दो बिस्कुट के साथ परोसी जाती। पिक्चर ख़त्म होने पर लोग एक दूसरे से पूछते हाल चाल। मनोरंजन के साथ आत्मीयता की असीम ऊर्जा पाकर अपने अपने घर लौटता मोहल्ला। अब हर घर में है, पर कोई किसी के यहाँ नहीं देखने जाता टेलीविज़न। बहुत बहुत स्वागत कीजिए। लंबे तीन दशकों तक Doordarshan की स्टार न्यूज़ रीडर रहीं और अपने बालों में गुलाब का फूल लगाकर खबरें पढ़ने के लिए मशहूर रहीं Salma Sultan जी का।
नमस्कार।
बहुत शुक्रिया मैम, आपने समय दिया। और परिचय भी पचास फ़ीसदी हुआ है, क्योंकि उनके ठीक बगल में जो सज्जन अपनी रौबीली मूछों में तिरछा मुस्कुरा रहे हैं, उनके लिए नाचीज़ ने ही एक रचना लिख दी है। और वो ये है कि है वो बड़े शहरों की रेलगाड़ी जिनमें चढ़ती हैं होटलों और दुकानों के रिसेप्शन पर दिन भर हाथ खो हाथ जोड़े खड़ी रहने वाली लड़कियां और उतार देती हैं अपनी हील्स, अपने पाँवों को लेने देती हैं सांस। बड़े शहरों की मानक यात्राएं जिनमें बच्चे पोल डांस करते हैं, पर उनकी माएँ उन्हें रोकने के लिहाज से भी थकी होती हैं। जहां प्रेमियों के बैग की बद्दियां पकड़े खड़ी होती हैं लड़कियां और सीने पर झोला लटकाए दफ्तरों के थके बुझे चेहरे कसकर पकड़े होते हैं इंतज़ार का दामन। और इसी बीच निश्चित अंतराल पर आश्वस्ति की तरह आती है एक आवाज़ कि अगला स्टेशन आपका घर है, दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। बहुत बहुत स्वागत कीजिए Doordarshan के स्टार न्यूज़ रीडर रहे और बाद में द वॉइस ऑफ मेट्रो के नाम से मशहूर Shammi Narang साहब का।
Thank you thank you so much.
पहले तो आप दोनों का बहुत शुक्रिया कि आपने समय दिया। आ, क्रिकेट सीखना शुरू कर रहे किसी नौजवान को जो बल्ला पकड़ना सीख रहा है, सचिन तेंदुलकर और ब्रायन लारा से मिलकर जैसी खुशी होगी, वैसी पत्रकारिता की अप्रेंटिस इंटर्नशिप करने वाले हम नौजवानों को आज आपसे मिलकर के हो रही है। आ, पहला सवाल जहाँ से मैं शुरू करना चाहता हूँ और वो जो इन दोनों रचनाओं में आया भी है, इमोशंस को लेकर के। बहुत लोग ये कहते हैं कि, और ये दोनों से है, आप बारी बारी से जवाब दीजिएगा, कि Doordarshan चैनल नहीं था, एक इमोशन था। आ, बाद के दौर में कुछ लोग नॉस्टैल्जिया में भी ऐसा कहने लगे जब Doordarshan वैसा नहीं रहा जैसा पहले हुआ करता था। लेकिन जब आप लोग उस घटना में थे, जब उस प्रक्रिया में थे, जब चीज़ें घट रही थीं, तो पब्लिक प्लेसेस पर क्या आप उन इमोशन से किस तरह दो चार होते थे कि Doordarshan आपका मेरे ख्याल से पंद्रह बीस मिनट का बुलेटिन होता था, बीस मिनट का, और सिर्फ उतना ही वक्फा होता था, लेकिन वो उससे जो स्टारडम मिलता था वो बहुत बड़ा था।
बीस मिनट का जी।
उस समय भी ये इस तरह का इमोशंस रियलाइज़ आप कर पाते थे जब पब्लिक प्लेसेस में जाते थे?
आप जवाब
जी
नहीं, आप जवाब दें पहले।
देना चाहेंगे? पहली बात यह है कुलदीप कि मैं आपको बेसिक एक रीज़न बताता हूँ। ज़िंदगी में बहुत सारे आपके अहद होते हैं, बहुत सारे लक्ष्य होते हैं लाइफ के। तो हमारे ज़माने में स्कूल में जब पढ़ते थे
जी।
तो फिल्म इंडस्ट्री एक ख्वाब होता था कि वहाँ तक पहुँचना तो बहुत ही मुश्किल है, लेकिन उसके बाद जो सबसे खूबसूरत मंजिल मानी जाती थी उसे टेलीविज़न माना जाता था कि अगर आप अपनी शख्सियत को, अपनी काबिलियत को वहाँ तक पहुँचा सकते हैं तो आपने सब कुछ अचीव कर लिया। एक किस्सा ही मुझे याद आ रहा है, सलमा जी मेरे साथ बैठी हैं। आपको याद होगा कि हम जब लोग स्कूल में पढ़ा करते थे और ख़ासकर हम लोग विज्ञान के विद्यार्थी थे, तो स्कूल में ओरिएंटेशन के लिए या कोका कोला की फैक्ट्री में ले जाया जाता था या फिर आपको Doordarshan ले जाया जाता था।
अच्छा, उस समय भी?
जी, उस समय बस आती थी और वो आपको दिखाते थे कि ऑल इंडिया रेडियो कैसे चलता है और Doordarshan कैसे चलता है। तो मुझे शायद मैं टेंथ क्लास में था उस वक्त, मैं भी गया। जैसे आपको एक लाइन में ले जाते हैं कि साहब इसे स्टूडियो कहते हैं, इसे कंट्रोल रूम कहते हैं, इसे मशीन कहते हैं, इसे वीटीआर कहते हैं, इसे कैमरा कहते हैं, व्हाट एवर इट इज़. तो देखते देखते वो घर आया तो बहुत एक्साइटेड था कि माँ से बात करूँगा या अब्बा जान को बताऊँगा कि आज Doordarshan हो के आए। When I was explaining everything to my father, जब अपने वालिद साहब से बात कर रहा था कि मैंने ये देखा, ये देखा, ये देखा, मेरी माँ ने बिल्कुल तवज्जो नहीं दी उस बात पे। उनका सिर्फ एक ही सवाल था, क्या तुमने सलमा जी को देखा? I swear, ये मैं आपको बात बता रहा हूँ 1969 की।
ये कौ, कौन से साल की बात है? मैम, आपने 1967 में शायद ज्वाइन किया था।
जी जी।
तो उन्होंने पहला सवाल ये किया कि आपने सलमा जी को देखा? भूल जाइए कि आपने Doordarshan देखा नहीं देखा, you know like it's okay, और एक टेक्निकल चीज़ें माँ को समझ भी क्या आती। तो आप बिलीव कीजिए, तो उन्होंने क्या फिर, मैंने तो कहा सब नहीं, ये मौका नहीं मिला। तो उन्होंने कहा फिर आपने क्या देखा? तो ये जो इमोशन फिर पैदा हुई कि यार क्या कोई ऐसा वक्त भी इंसान को मिलता है कि एक Shammi Narang जैसे अदना शख्स को जो इंजीनियरिंग करके आया है, जो मेटलर्जिस्ट है, और वो जिसकी हिंदी आठवीं कक्षा में छुड़वा दी गई थी, बिकॉज अगर आपको याद हो when you opt for science तो आपकी हिंदी छूट जाती है आपसे, ठीक है।
हम्म। जी।
उसके बाद माध्यम आपका अंग्रेज़ी हो जाता है, और उसके बावजूद आप एक, एक ख्वाब सजाना शुरू कर देते हैं, क्या मैं कभी ऐसी कुर्सी पे बैठूंगा? कोई मुझे ये नहीं था कि वो बॉम्बे का कैमरा मुझे शूट करेगा नहीं करेगा, क्योंकि माँ ने ये कह दिया था। तो ज़िंदगी भर लक्ष्य यही था कि क्या कभी मैं सलमा जी के साथ बैठूंगा। So that was the biggest achievement for me. उसके बाद आप अच्छा पढ़ते हैं, गलत पढ़ते हैं, आप कामयाब होते हैं नहीं होते, आपकी मकबूलियत आपको हासिल होती है नहीं होती, that's all together different. But मेरा जो ज़िंदगी में सबसे बड़ा जो मेरा पुरस्कार था वो मेरा सलमा जी के साथ बैठकर न्यूज़ पढ़ना
और आपके लिए?
नहीं, पहले तो मैं बहुत इस वक्त कंफ्यूज्ड हूँ कि मैं क्या करूँ। ताजुब की बात यह है कि इतना बोलने वाला शख्स, इसने तीस साल में ये नहीं बताया इस किस्से के बारे में, और lallantop में आप बता रहे हैं, तो बहुत बहुत शुक्रिया।
था।
<laughs> इनको ज़रूरत थी इस तरह के मंच की जिसमें आके ये बात बताते।
बताते।
खैर नहीं, बहुत शुक्रिया,
पहला नया किस्सा निकला।
जी जी जी।
नया किस्सा निकला, बहुत शुक्रिया,
और सोच के आया था जो कुछ निकलेगा नया निकलेगा।
बहुत शुक्रिया नारंग, और बहुत शुक्रिया व्यूअर्स। जिन नहीं, मेरे ख़्याल से आपने जो सवाल किया था वो किया था कि उस वक्त जो हमारी न्यूज़ थी उसमें इमोशंस नहीं थे, हम इमोशनल लेस होकर न्यूज़ पढ़ते थे।
इमोशन से आप कितना दो चार होते? नहीं, वो एक खबर पढ़ने के तरीके पे मैं बाद में आऊँगा।
हम्म
मैं कह रहा था व्यूअर्स से जिस तरह का इमोशंस और नॉस्टैल्जिया आज आप देखती हैं, जब वो चीज़ें घट रही थी तब भी वो इमोशंस उस तरह से दिखता था
हम्म हाँ, तो उसका जवाब ये है कि बेसिकली हमारे लिए उस टेलीविज़न सिर्फ इमोशन ही था, बिकॉज़ हमारा अपने व्यूअर के साथ इतना करीब का इंटरेक्शन था कि हमने न्यूज़ पढ़ी और वो हमारे सबसे बड़े क्रिटिक थे, सबसे बड़े प्रशंसक थे और हम सबसे ज़्यादा उन पर डिपेंड करते थे। तो न्यूज़ पढ़ते वक्त ये बेचैनी रहती थी कि हम न्यूज़ ख़त्म करें और हमारे जो ड्यूटी रूम है उसकी घंटी बजे, क्योंकि फ़ौरन वहाँ घंटी बजना शुरू हो जाती थी और हमको बताया जाता था कि हम कैसे लग रहे थे, हमने क्या पढ़ा, हम क्या। तो जो सिर्फ उसी वक्त की बात नहीं है, मैं समझती हूँ बहुत खुशकिस्मत हैं हम लोग और मैं बहुत खुश खुशकिस्मत हूँ कि व्यूअर का रिश्ता आज तक बना हुआ है और इतने सालों के बाद भी आज जब हम जाते हैं बाहर तो जैसे आपने ठीक कहा कि जो यंग जनरेशन है lallantop की, उसको तो आज हम संभाल लेंगे यहाँ पर और अपना तारुफ करवा देंगे, लेकिन जो इनकी मदर्स हैं, इनकी सिस्टर्स हैं, वो लोग जब मिलते हैं तो ऐसा लगता है जैसे कि एक परिवार का कोई खोया हुआ सदस्य मिल गया। तो ये बॉन्डिंग बहुत कीमती है, बहुत अजीज़ है हमें और हम खुशकिस्मत हैं कि हम उसका हिस्सा रहें।
जी। अब बहुत कम लोग उन दिनों में खबर पढ़ते थे, मतलब आप उंगलियों पे गिन सकते हैं जो Doordarshan पर खबर पढ़ने वाले थे। और मिस इन्फॉर्मेशन भी उस समय बहुत होती थी क्योंकि गूगल और वेरिफिकेशन के टूल्स नहीं थे।
हम्म
इस तरह से कभी कोई रिएक्शन आया कि लोग ये सोचने लगे हों कि बहुत पावरफुल ओहदे पर हैं ये लोग और ये लोग सिर्फ खबर पढ़ते नहीं हैं, ये पॉलिसी मेकर्स के बीच भी उठते बैठते हैं, प्रधानमंत्री के साथ अक्सर चाय पीते हैं, कभी सिफारिशों के कॉल्स आने लगे हों, उसमें कोई मज़ाहिया किस्सा हो गया हो?
हम्म। जी हाँ, ये तो जैसे <clears throat> पेंशन के ऊपर कोई खबर पड़ी तो राजस्थान से पांच लोग आ गए और वो, हाँ जी, कहीं से मालूम पड़ा होगा कि उन्होंने कहा अरे Shammi Narang जान पहचान है, वालिद साहब मेरे फौज में थे, तो कोई कनेक्शन वहाँ से निकला कि आप जाइए, वो अपना बच्चा है, हम्म, और फलां जगह रहते हैं, आप चले जाइए।
जी। आपके घर? अच्छा।
और उन्होंने बोला बिल्कुल सही बात है, क्योंकि उनका तो उठना बैठना फाइनेंस मिनिस्टर के साथ है, वैसे कभी मुलाकात ही नहीं हुई होगी, उनकी कोठी के आगे से भी नहीं निकले होंगे, है ना।
तो वो पहुंच गए और हमारी अम्मा और हमारी वाइफ, उन्होंने देखा तो इनको चाय वाय पिला रही हैं। उन्होंने सोचा क्योंकि भाई फादर साहब के यहाँ से कोई अप्रोच लेके आया। जब बैठ के बातचीत शुरू हुई तो बोला लगा प्लीज़ आपसे एक गुजारिश है, बोली पेंशन ना जो आपने अनाउंस की है उसमें ये खामियां हैं, तो इसको अब पहले दुरुस्त कराइए। दुरुस्त कराइए पेंशन। अब आप खबर पढ़ गए, उससे पहले कीड़े मकोड़ों की गोष्ठी कर बैठे हैं आप कि विज्ञान भवन में कीड़े मकोड़ों के बारे में गोष्ठी हुई और फिर पेंशन की न्यूज़ है, तो अहमियत किसकी न्यूज़ की ज़्यादा आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, है ना। तो खैर उसके बाद मैंने कहा साहब मेरा इसमें दखल क्या हो सकता है, कैसी बात कर रहे हैं आप, आप चाहें तो जो कुछ कर सकते हैं। मैंने साहब नहीं, एक हमको एक खबर मिलती है, हम पढ़ देते हैं उसे।
हाँ, वो मैसेंजर और पॉलिसी मेकर का फर्क नहीं था।
हाँ ठीक है। तो दे आपकी बात बिल्कुल सही है कि लोगों ने they thought that these are the people who are part and parcel of our drawing rooms, और इनको जब चाहें ये घर के लोग हैं, इनका कान पकड़ के हम काम करवा सकते हैं। तो ये जो एक इमोशन थी, तो अब आप ना भी नहीं कर पा रहे तो कैसे कहेंगे कि देखिए कभी मौका मिला तो आप, मुझे इतना इल्म नहीं है, आप लिख कर छोड़ जाइए, मैं बात करके देखूंगा। तो आप चाय और पीजिए, वो अलग बात है, लेकिन मैं साहब पॉलिसी मेकिंग में नहीं हूँ। तो आपकी बात बिल्कुल सही है, ये बहुत कॉमन था, ये बहुत कॉमन था कि आप ये कर दीजिए। और ये भी छोड़िए कि आप Doordarshan का चेहरा है, नया नया बुनियाद अगर आया है या हम लोग आया है जिसका हमसे फिक्शन से कोई ताल्लुक नहीं है, हम न्यूज़ के लोग हैं, वो प्रोग्राम के लोग हैं।
जी।
मेरे पास मेरे घर में एक खातून आती हैं अपनी बिटिया को लेकर और कहती हैं ज़रा एकता कपूर, सॉरी वो क्या था, रमेश सिप्पी को फ़ोन मिलाइए। मैंने कहा भाई हमारे फूफा लगते हैं क्या वो, जिनको फूल फ़ोन मिलाएं? नहीं नहीं, आप चाहें तो एक मिनट में बच्ची उसमें आ जाएगी बुनियाद में। तो ये जो था, जो परसेप्शन था, ये तो था ही।
जी।
और फिर ये भी होता था, सलमा जी आपके साथ भी होता होगा, आप तो खैर माशाल्लाह बहुत मशहूर चेहरा था, तो मर्दों में अक्सर ये होता था कि आप बाहर जैसे आप गए तो आप चाय पीने रिजर्व बैंक के नीचे चले गए, आपने कहा चलो अपनी कैंटीन में क्या पीना, जैसे हमारे बहुत अच्छे मित्र थे विनोद दुआ, उनका इंतकाल हो गया, तो वो प्रोग्राम करते चलो भाई अब ये कैंटीन वाली चाय क्या पीनी, वो सामने जाकर सड़क पार करेंगे, थोड़ा चेंज भी मिल जाएगा और वहाँ से चाय पियेंगे।
जी। जी।
तो अक्सर होता था सड़क के ऊपर आपको कहीं देखा है। तो एक किस्सा मैं सुनाना चाहूँगा, खुदा उनकी रूह को शांति बख्शे।
जी।
अ, मैं और विनोद, तो सलमा जी वो इमोशंस क्या चीज़ होती हैं, और वो आदमी जहनी तौर पर लड़ रहा अपने आप से कि कौन है ये, कौन लोग हैं, मैं जानता हूँ इनको। फिर कहता अरे अरे Shammi Narang, आप तो खबरें पढ़ते हैं ना। विनोद दुआ को कहा भी, विनोद दुआ, दुआ ने सोचा मैं तो इनसे भी सीनियर हूँ, मुझे तो बहुत पहले पहचानना चाहिए इन्हें। आपको भी पहचान लिया, खारी बावली में चावल की दुकान है ना आपकी। <laughs> <laughs> उसने सिर पकड़ लिया, भाई शम्मी। <laughs> तो ये किस्से हमारे साथ हुआ करते थे, ये जो है ना, तो ये छोटी छोटी खुशनुमा जो इमोशंस होती हैं ये साथ लेके हम चला करते थे।
जी। हम्म। अ, सलमा जी, बता ही दीजिए कि ये गुलाब का फूल कैसे आया आपके कानों के पीछे, और वो इत्तेफाक था, हम मैंने पढ़ा एक दो जगह आपने बताया है कि जो फिर एक स्टाइल स्टेटमेंट बन गया, उसकी कहानी क्या है?
नहीं, पहले तो मैं आपसे भी एक सवाल पूछना चाहूँगी, क्योंकि अब जो मैं गुलाब के बारे में जवाब दूंगी वो शायद दस हज़ारवां जवाब होगा मेरा। तो पहले ये बताइए कि इस गुलाब में ऐसी क्या बात, क्योंकि अब ये मेरा रकीब बनता जा रहा है, यानी राइवल।
हाँ।
पहले ये बताएं कि इस गुलाब में ऐसी क्या बात है कि बात गुलाब से शुरू होती है, गुलाब पे ख़त्म होती है।
ख़त्म नहीं होने देंगे गुलाब पे, सिर्फ शुरू यहाँ से हो रही है।
अच्छा, तो वो कहानी इस तरह है कि देखिए, हमारे पास तो कोई स्टाइलिस्ट थे नहीं और आ, हमको अच्छा भी लगना था टेलीविज़न पर, तो रोज़ कुछ ना कुछ ये स्ट्रगल रहती थी कि क्या करें। तो मेरे गार्डन में बहुत गुलाब थे, मुझे पसंद भी है गुलाब। तो एक दिन दिमाग में आया कि भाई आज हम पिंक साड़ी पहन रहे हैं तो पिंक गुलाब लगाएंगे, तो पिंक गुलाब लगा के चले गए, नॉर्मल न्यूज़ पढ़ी, बहुत अच्छा रिएक्शन हुआ। दूसरे दिन आ, फिर लगा कि भाई आज फिर लगाएं, तो एक और खूबसूरत गुलाब लगा लिया। उसके बाद नहीं लगाया, तो जब नहीं लगाया तो इस कदर ज़्यादा रिएक्शन हुआ, टेलीफोन्स, ये आपने गुलाब क्यों नहीं लगाया, नहीं। अब प्रॉब्लम ये थी कि मेरे घर में तो लिमिटेड गुलाब थे, बाकी के लिए मुझे पड़ोसी का घर देखना पड़ा था क्योंकि <laughs> उनके यहाँ गुलाब थे, तो उनके साथ मामला तय किया। तो फिर ये गुलाब लोगों ने मुझे छोड़ने नहीं दिया। लेकिन इंतहा ये है कि वो न्यूज़ ख़त्म हो गई, वो कहानी ख़त्म हो गई, आगे बढ़ाए, लेकिन आज भी अगर मैं कहीं जाती हूँ और गुलाब नहीं लगाया तो मुझे या तो गुलाब ला के लगा देते, तो मैंने तय कर लिया है कि ये मेरा आधार कार्ड है, मैं इसको लेकर साथ चलती हूँ।
आपके पते पर अब भी गुलाब आते हैं कभी-कभी?
नहीं, गुलाब तो अब तो लोगों लोग मुझे जब मिलते हैं तो वो गुलाब देते हैं। मैंने अपना पता किसी को बताया नहीं, खाली lallantop को पता है।
जी। अच्छा, तो मैं दर्शकों से ये कहना चाहता हूँ कि इस इंटरव्यू के बाद अगर किसी को सलमा जी के लिए गुलाब भेजने हो तो आप हमारे पते पर भेज दीजिए, हम उन्हें
हाँ जी।
बिल्कुल बिल्कुल।
पहुंचा देंगे। एक बात ये बताएं कि जब ये सिलसिला शुरू हुआ गुलाब का, चूँकि Doordarshan बहुत सीधी सपाट तरीके से खबरें पढ़ता था और बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं होते थे, होते भी थे तो उसकी भी एक अपनी सीमा होती थी, किसी तरह का विरोध नहीं हुआ कि ये आपने निजी तौर पे इस एक फैसला लिया है और ये ठीक नहीं है?
नहीं, उसकी बहुत दिलचस्प कहानी देखिए, ऐसा है कि अब तो खैर मुद्दतें गुजर गई तो ये जिक्र करना भी कोई गलत बात नहीं है।
कि जब ये बहुत पॉपुलैरिटी गुलाब की बढ़ गई ज़ाहिर है और लोगों को बहुत पसंद आ गया, तो जो हमारा इंटरनल सेटअप था, होता ये था कि हमारे प्रोड्यूसर्स और लोग बहुत मेहनत करते थे, मतलब वो सुबह से आके और शाम तक, और उसके बाद उनको प्रोग्राम तैयार करना है, हज़ारों प्रॉब्लम।
जी।
और जो हम लोग थे, हम जाते थे तीन बजे। अब तीन बजे हम गए, शिफॉन की साड़ी पहने हुए, गुलाब का फूल लगा हुआ, आराम से मेकअप रूम में गए, वहाँ चाय पी। हालांकि हमारी मेहनत दूसरी तरह की थी, लेकिन वो जितना भी उसका जो रिएक्शन होता था, जितना भी फल मिलता था, वो सब हम लोगों को मिल जाता था।
जी।
हमारा कोई कसूर नहीं था इसमें।
हम्म।
तो फिर वहाँ एक मुहिम तैयार हुई कि एक मुहिम तैयार हुई कि इनका गुलाब उतरवाया जाए।
हटवाया जाए। हम्म।
तो बहुत सीरियस मीटिंग हुई, मतलब डायरेक्टर साहब ने बुलाया, पूरा जैसे आपका यहाँ लोग बैठे हों सारे वहाँ जमे हुए, और बहुत सीरियस उन्होंने कहा कि ऐसा है कि देखिए न्यूज़ बहुत सीरियस चीज़ है और आपको गुलाब अब नहीं लगाना हो कि उससे व्यूअर्स डिस्ट्रैक्ट होते हैं। तो मैंने कहा नहीं, व्यूअर्स ऐसा है कि अब तो ये गुलाब लगाना बंद नहीं होगा, क्योंकि अगर अब मैंने गुलाब लगाना छोड़ दिया तो व्यूअर डिस्ट्रैक्ट होगा, इसलिए मेरा गुलाब लगा रहेगा। तो बहुत हंगामा हुआ, लेकिन बहरहाल मैं गुलाब का साथ देती रही और आज गुलाब मेरा साथ दे रहा है। तो ये कहानी है उसकी।
चलिए, चर्चा सिर्फ गुलाब की ही नहीं थी, आपका जो साड़ी का अंदाज़ था उसमें आप पल्लू को दूसरी तरफ से लाके वी शेप में जो पहनती थी, मेरी मौसी को वो बहुत पसंद था, उसकी भी कहानी है कुछ।
जी। नहीं तो आपने क्या तय क्यों किया हुआ कि सारे राज आज हम आपको बता दें कि हम क्या, हमारा स्टाइल क्या था?
अभी क्या है कि यहाँ अभी जो प्राइवेट मीडिया न्यूज़ चैनल्स हैं, यहाँ पर हर जगह स्टाइलिस्ट होते हैं और वो तय करते हैं कि फला एंकर कैसे पहनेगा।
हम्म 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 हम्म।
और तो हमारी रुचि ये है जानने में है कि उस समय मुझे पता नहीं कि स्टाइलिस्ट होते थे या नहीं, या आप लोग इंडिविजुअल स्तर से ये फैसले लेते थे।
नहीं।
मैं तो ये भी पूछना चाहता हूँ कि आप साड़ियाँ खरीदती कहाँ से थी?
देखिए ऐसा है कि स्टाइलिश से बहुत दूर की बात है, हमको तो पानी के लिए भी बहुत स्ट्रगल करना पड़ता था। हमारे स्टूडियो में पानी की भी बहुत कमी होती थी, इसका किस्सा बाद में सुनाएंगे आपको।
जी।
साड़ी का ऐसा था कि जब तक black and white था तो काम चल गया, कुछ भी पहन लो काला सफ़ेद दिख रहा है और आप निकल आए।
हम्म।
लेकिन जब साठे साहब ने उसको रंगीन बना दिया तो उन्होंने तो रंगीन बना दिया, हमारी मुश्किल हो गई। और मसला ये हो कि साड़ी के पिंक कलर की तो ब्लाउज़ तो वहाँ पास काला ही है। तो मैंने उसका तरीका ये निकाला कि उसको पहले यहाँ टक करा, फिर पीछे करा, फिर पीछे से एक लूप लिया, फिर यहाँ किया, वो वी बना।
जी।
लेकिन उससे प्रॉब्लम ये होती कि उसको मैं खुद नहीं कर सकती थी, तो मैं देखती थी कि आज न्यूज़ पे कौन है, ड्यूटी पे कौन है। तो मुझे सबसे ज़्यादा वल्नरेबल लगती थी मीनू तलवार और एक और बंदी थी, तो मैं देखती थी कि आज मीनू की ड्यूटी है तो ठीक है। जैसी अच्छा वो आती थी, इंग्लिश न्यूज़ बाद में होती थी, उनके बालों की बड़ी प्रॉब्लम थी, उनके बाल कंट्रोल में नहीं आते थे, तो आते सी रोलर्स का इतना बड़ा छज्जा अपने सर पे लगा लेती थी। तो वो रोलर, और मैं उनसे कहती मीनू प्लीज़ ज़रा से यहाँ टक कर दो, पीछे कर दो, तो वो बहुत इरिटेट होती थी, लेकिन वो मेरा वी बनाती थी। उसके बाद जो भी हाथ लग जाता था। तो वी की कहानी थी ब्लाउज़ों की कमी। आप में से किसी को ऐसी प्रॉब्लम हो तो यू कैन कंसल्ट मी.
तो जो मजबूरी मजबूरियां थी उस समय के रिसोर्सेस ना होने की, वो सारे स्टाइल स्टेटमेंट बन गए।
जी जी।
एक स्टाइल स्टेटमेंट शम्मी साहब आपका भी था, जब आप क्लोजिंग करते थे अपने बुलेटिन्स की तो कलम का ढक्कन वापस लगा के यहाँ खोस लेते थे, तो वो उस मतलब वो भी आपका इंडिविजुअल इम्प्रोवाइजेशन था या?
हाँ, एक तो देखिए ऐसा था, मेरा ख़ानदान ने भी मुझे कभी इस बात का यकीन नहीं किया कि आदमी पढ़ा लिखा है, है ना। तो जब ख़ानदान ने ही नहीं किया तो बाहर वाले कहाँ से यकीन करें। तो एक तो यकीन दिलाना था कि देखिए ये कलम हमेशा साथ रखता हूँ, पढ़ा लिखा इंसान। नहीं, जोक्स अपार्ट, क्या होता था कुलदीप की जब हमारे ज़माने में न्यूज़ ख़त्म हुआ करती थी तो आपने देखा होगा कि वो जो कंट्रोल रूम्स होते थे या कैमराज होते थे वो थोड़ा फेड आउट होने में वक्त लगाते थे, है ना।
हम्म।
उसमें इस तरह के फेडर्स नहीं थे कि वो ग्रेजुअल या तो एकदम से कट करें या मोमेंट उसकी इस तरह से बना दें कि जर्क ना आए, है ना।
हम्म।
तो वो एक कोई दो तीन सेकंड का एक ब्लैंक सा आता था, आपने कहा इसी के साथ समाचार समाप्त हुए, तो वो यूं या तो यूं बैठ जाएं कि भाई तुम कब जाओगे, मैंने तो बोल दिया, हाँ ठीक है।
हाँ, कैमरा देखते रहे ऐसे जी।
सो ऐसे let me do something यार, मैं अपने पेपर्स को रीअरेंज कर लेता हूँ, कलम उठा के जेब में डाल लेता हूँ। तो इससे क्या हुआ कि वो लोगों को अच्छा लगना शुरू हो गया, एक उसमें एक नेचुरल फिनोमेना सा बन गया कि भाई ये हैं नॉर्मल लोग हैं, ये बातचीत करते हैं, एक दूसरे को स्माइल देते हैं, कलम उठाई कैसा रहा आपका दिन, मेरा दिन, बोलते नहीं थे बट you know आप भाव से लगता था कि okay fine we have done our job, है ना। तो इससे फिर आदत पड़ी, उसके ऊपर अब यकीन मानिए आर्टिकल्स आने शुरू हो गए पेपर में, शम्मी और शम्मी की कलम। तो अब मैं कैसे यकीन दिलाऊं, एक तो वो कलम कभी मेरी नहीं हुआ करती थी, मांगी हुई होती थी हमेशा, है ना, क्योंकि आदत पड़ गई थी, जैसे आज भी नहीं लेके आए और आप कहें कि अब लगानी तो मैं सुनते ही लूँगा, है ना।
अच्छा।
तो ये तो तमाम बातें थी, उससे फिर वो एक स्टाइलिंग बन गई। और फिर हम मर्दों के पास क्या होता था, कभी कोई नोटिफिकेशन आ गई कि आज से आप बंद गले का कोट पहनेंगे, आप कभी आप नेहरू जैकेट पहनेंगे, नहीं आप टाई ज़रूर पहनिए। तो ये जो चीज़ें होती थी, तो कोई हमारा कोई वार्डरोब या कोई इस तरह से सरकार कुछ नहीं देती थी, आपको घर से ही सब कुछ लेके आना पड़ता था।
हम्म। हम्म।
तो वो जो एक बेसिकली उसमें होता था कि आज चलो चेंज तो हो ही रहा है, तो वो वाली स्टाइलिंग नहीं होती थी, बस एक नोटिफिकेशन आ जाती थी कि कोई ये नहीं है कोई आपको आपको कोट पहना जाएगा या टाई पहना जाएगा आपको।
हम्म।
अब बहुत सारे लोग हमारे ऐसे, मैं नाम नहीं लेना चाहता, जिनको पहली मर्तबा आए उनको टाई नहीं पहननी आती थी, तो हमने उनके लिए क्या किया कि आप घर से पाँच छः टाई ले आइए, मैं आपको बांध के वो बना के नॉट बना के छोड़ जाऊंगा आपके लिए।
हम्म।
तो ये जो चीज़ें होती थी बहुत कुछ खुद करना पड़ता था। पर एक जी आप बोलिए, आप बोलिए।
कुलदीप, सॉरी, नहीं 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 नहीं, आप
तो ये जो एक दूसरे की हेल्प करना है ना, ठीक है, ख़वातीन जो महिलाएं होती हैं उनका ज़रा ज़्यादा होता है कि उनकी साड़ी भी है, आपने टक भी करना है सब। हमारा इतना ज़्यादा नहीं होता। हम लोग तो एक बार इस रात को नोटिस आ गया कि आपने बंद गले का कोट पहन रहा है, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ न्यूज़ रीडर का, वो भाग के सिक्योरिटी गार्ड का कोट पहन आए थे कि बंद गले का पहनना है, है ना।
अच्छा,
क्योंकि ये बेसिकली तो हमारा बेसिक मकसद होता था कि जो पूरा बुलेटिन है एज अ कंटेंट वो बहुत अच्छा चला जाए कि लाइक मतलब आई ऑलवेज टेल पीपल कि अंग्रेजी में कहावत है, we use to churn water and take out butter. हम पानी का मंथन करके मक्खन निकालते थे, है ना। बहुत कम फैसिलिटीज़ होती थी, उसमें भी वो जो 20 मिनट निकालने होते थे, आप अच्छा पढ़ते हैं बुरा पढ़ते हैं दैट्स इमटीरियल। क्या आपने उस बुलेटिन को स्मूथ निकाल दिया? आपका जो कोऑर्डिनेशन है वीटीआर के साथ, फ्लोर मैनेजर के साथ, camera fade in fade out के साथ, आपकी लाइटिंग, आपका मेकअप, क्या ये सिनर्जी ठीक बन रही है नहीं बन रही? उसके बाद आपका बुलेटिन ठीक जा रहा है नहीं जा रहा, ये तमाम जो एक कलेक्टिव एक जो एक प्रोसेस होता था वो बड़ा खूबसूरत होता।
वो जो पढ़ने का तरीका और उस समय के संसाधन, उससे जुड़े मेरे कुछ सवाल हैं, क्योंकि शुरुआत कागज़ से करेंगे तब ऑटो की और टेलीप्रॉम्प्टर तक आएंगे।
जी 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 जी।
आप कुछ कहना चाह रहे थे?
कुलदीप, इसमें मुझे एक बात याद आ रही, कपड़ों की बात ये कर रहे थे कि वहाँ कोई प्रोविज़न नहीं था कपड़ों का, सही बात है, लेकिन मुसीबत ये थी कि अगर ख़ुद भी अच्छे कपड़े पहन के जाओ तो उस पर भी रिएक्शन होता था।
जी।
तो एक बार हमारे एक बड़कू राम हुआ करते थे पियन, जिनका ख़ास काम ये था कि वो मेमोज इशू करें, तो वो देखते से आप समझ जाते थे कि अब कोई क़यामत आने वाली है। तो एक दिन वो मैं, हाँ मतलब उनको देख, उनके चेहरे पे लिखा रहता था कि मैं आ रहा हूँ, यानी जैसे होता है ना कि लाल बत्ती जल जाती ना, वो थे वो।
एक किस्म की वार्निंग होती थी वो। हाँ। हम्म।
तो मैं देख रही थी कि मैं इधर न्यूज़ पढ़ रही हूँ, आगे भी मैं कहा देखिए बड़कू राम थोड़ा रुक जाइए आप। खैर नहीं, वे बाद में जब मैं न्यूज़ पढ़ के आई तो उन्होंने मुझे एक मेमो दिया। उस मेमो में एक लेटर था, जैसे आपने भी पढ़ के सुनाया, वो दूसरी तरह का था कि महोदय कृपया आपकी जो वाचिका हैं Salma Sultan, उनसे निवेदन है कि वो रोज़ नई नई साड़ियाँ बांध कर ना आया करें, क्योंकि मेरी बीवी ने मेरी ज़िंदगी अजाब की हुई है। तो तो कृपया उनको मना रोकिए और एक यूनिफॉर्म बनाइए ताकि वो यूनिफॉर्म पहन के आएँ।
<laughs>
तो खैर वो मेरे पास मेमो आया, मैंने जो जवाब दिया वो तो दे दिया, लेकिन तो कपड़ों की ये हालत थी कि जब पहनो तभी मुश्किल थी, और जैसे उनका नहीं हो तो फिर कोट लेके उधार पहनना पड़ता
हाँ,
नहीं, एक चिट्ठी तो एक खातून की आपके पास भी आई थी और आपने फिर इशारा भी किया था कलम से।
था।
वो नहीं, वो तो देखिए ऐसा होता है, वो एक ज़माने में फ़ैन मेल जिसे आप बोलते थे, तो हमारे ज़माने में क्या होता था तो वो वो नहीं था। आ, कोई ईमेल या व्हाट्सएप इस तरह से तो इंस्टेंट रिएक्शन तो कोई दे नहीं सकता। ख़त लिखते थे लोग एंड हमारे पिजन बॉक्सेस होते थे, उसमें वो ख़त आते थे, वो जो भी लेकर आते थे उसमें रख देते थे।
हम्म।
Salma Sultan, Shammi Narang, तो अपने पोस्ट कार्ड भी होते थे उनमें।
जी।
तो एक मैं वो किस्सा बहुत बार सुना चुका हूँ, वो तो वो हमेशा लिखती थी कि मैं मर जाऊंगी और मतलब अगर आपने मोहब्बत का इजहार नहीं किया और मेरा जवाब नहीं दिया और ये तमाम जो बात है एक यूथ में जो चलता है, है ना। तो खैर बड़ा वो हो गया और हम लोग आपस में मेकअप रूम में हंस के टाल देते थे, यार क्या लिख रहे हैं ये लोग, है ना, इस तरह से जैसे होता। और मैंने, मेरे को तो कहना और भी बनता था, मैं शादीशुदा था, <laughs> है ना। तो खैर वो जब आ, बहुत दिन हो गए, बहुत दिन तो उन्होंने कहा ठीक है। तो और कह रहे अगर आप कसम से, फिर उन्होंने लास्ट में एक लेटर लिखा, मैं आपको कभी तंग नहीं करूंगी और आगे से कभी ख़त नहीं लिखूंगी, अगर आप मेरा छोटा सा काम कर दें, सिर्फ आप न्यूज़ पढ़ने के बाद जो पेन जेब में, कलम जेब में रखते हैं, उस दिन मत रखिएगा, तो मैं समझ जाऊंगी आपने वो एक तरह से एक्नॉलेज किया है, है ना।
एक मैसेज दे दिया है। हम्म।
सो खैर बात आई गई होगी, मैं उसी दिन खबर पढ़ रहा था, तो जैसे ही मैंने लास्ट में इसी के साथ समाचार समाप्त हुए, पेन उठाया, यहाँ तक लाया और वापस रख दिया। एंड बिलीव मी, उसके बाद एक बार उनका ख़त आया कि thank you very much for doing this and I will never trouble you, बस ये कह के लास्ट ख़त आया। तो नहीं नहीं दिल विल नहीं, इस तरह से।
बड़े दिल तोड़े हैं इन्होंने लोगों के।
चलो वो एक अलग किस्से होते थे कि हाँ बहुत सारे इस तरह फैन मेल अलग अलग आया करती थी, तो वो अपने आप में एक मज़ा भी देती थी, क्योंकि अब तो इंस्टेंट है ना सब कुछ, या तो ट्रोलिंग अब तो कहते हैं ना कि एकदम गाली पड़ गई, तो टचवुड गाली नहीं पड़ती थी।
हम्म।
क्यों सलमा जी कभी इस तरह से एक तो बहुत ही कभी कोई शालीनता थी भाषा में
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल।
और ओपिनियनेटेड न्यूज़ भी नहीं थी।
जो ले हाँ वो होता था कि आप स्लो पढ़ लीजिए, या हाँ पढ़े लिखे लोग आपके तलफ़्फ़ुज़ के ऊपर, आपके बेसिक लहजे के ऊपर बात करते थे कि साहब आपने फलां शब्द को सही तरह से प्रोनाउंस नहीं किया।
हम्म।
तो उस पर बहुत क्या होता था, देखिए ये शब्दों की बात इसलिए होती थी कुलदीप कि आप आप जानते होंगे, शायद आपके वक्त में भी ये हो गया हो कि जब स्कूल कॉलेजेस में बच्चे पढ़ते थे तो उनको जब लैंग्वेज की या भाषा की बात की जाती थी तो वो कहते थे कि या तो आप सलमा जी को सुनिए या हम जैसे लोगों को भी सुनिए, ठीक है।
तो सीखते थे। हम्म। हम्म।
तो ये लोग तो इंस्टीट्यूशन थे अपने आप में, तो वो जो जिम्मेदारी आप अपने कंधों पर लेकर जाते थे कि भाई हमसे भूल कर भी कोई भूल ना हो जाए, है ना, आप अपने उच्चारण में एकदम हंड्रेड परसेंट आप परफेक्शनिस्ट बन के जाइए, है ना।
हम्म। हम्म।
हाँ ये ज़रूर कई बारी होता था, मैं एक लिबर्टी ले लेता था, सलमा जी भी ले लेती थी, अगर आपने बहुत ही कोई बहुत ही भारी भरकम हिंदी शब्द हो गया, आपने नया नया भ्रूण हत्या शब्द चला जैसे, तो बहुत लोगों को नहीं पता था, है ना।
हम्म।
तो अब उसमें आपने जैसे उस उसका साथ ही आपने तर्जुमा भी कर दिया कि अंग्रेजी में ये कहते हैं।
हम्म।
अब भारोत्तोलन हुआ, अब वेट लिफ्टिंग है, तो आपने लिख तो दिया क्योंकि एक नोटिफिकेशन आ गई भाई आप ये अंग्रेजी वाला वेट लिफ्टिंग नहीं करेंगे, तो जस्ट टू एजुकेट भारोत्तोलन यानी वेट लिफ्टिंग ये भी कह दिया, है ना।
यानी वेट लिफ्टिंग। हम्म।
तो ये जो छोटे छोटे आपने कहा जैसे फॉर एग्जांपल कैंपस है, तो कैंपस कैंपस चलता था शब्द हमारे ज़माने में, फिर उसके बाद आगे कैंपस मत कहिए, तो हमने परिसर कहना शुरू कर दिया।
हम्म। हम्म।
तो ये जो छोटी छोटी बातें होती थी ये खुद कर लेते थे, तो उससे क्या होता था लोगों को अच्छा भी लगता था और ये भी लगता था कि हाँ ये सब्जेक्ट को जानते हैं।
हम्म। लेकिन एक मतलब वो आरोप की शक्ल में कहिए या बाद में उपहास की शक्ल में आकाशवाणी के बारे में भी और Doordarshan के बारे में भी बहुत लोग ये कहते थे कि वो हिंदी में समाचार नहीं सुनाते हैं, समाचारों में हिंदी सुनाते हैं।
समाचारों में हिंदी सुनाते हैं।
तो उस समय भी ये नज़र में आता था। तो कुछ ऐसा जैसे आप बता रहे हैं आपने इस तरह के प्रयोग किए, सलमा जी आप कुछ कर पाती थी, करने की स्थिति में होती थी, या आप ठीक थी भाषा से?
नहीं कुलदीप नारंग ने लिबर्टी ली होगी, लेकिन मुझे कभी ऐसी ज़रूरत महसूस नहीं हुई कि जो एक चीज़ ज़बान चल रही है मैं उसमें ऐड ऑन करूं, क्योंकि वो तो एक फ़िक्स ज़बान थी और फिर लोग धीरे धीरे उसको समझने भी लगे थे।
जी।
नहीं, मैं आ, क्या कहना चाहती कि चेंजेस हम कहाँ करते थे कि हमारे जो टाइपराइटर थे बहुत पुराने हो गए थे, क्योंकि हमें तो जर्मनी से सारा सामान मिला था।
जी।
वो बेचारे इतने थक गए थे कि उन्हें उचकने की आदत हो गई थी, मतलब अगर उसमें सा लिखो तो गा आ जाता था एंड ऑल दैट. तो हम लोग की मुश्किल ये होती थी कि आधा बुलेटिन हम बैठ के वहाँ पर करेक्ट करते थे, हम एडिटर के साथ बैठे हैं और लिख रहा है, हम अपने पेन से उसको सही करे जा रहे हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम आधा बुलेटिन हमको बगैर रिहर्स करा हुआ मिलता था, क्योंकि न्यूज़ आती थी। तो हम लोग बहुत, जैसे आपने कहा कि हम लोग बहुत शालीन हैं, वो ये हमारी ना मजबूरी थी शालीनता, क्योंकि हमारे पर जो गुज़र रही होती थी वो उसके लिए एक शेर है कि यूँ मुस्कुराते रहना भी एक रस्म है, वरना हर दिल में एक ज़ख्म है। तो हम लोग ज़ख्म लेके क्या बैठते थे कि हम बैठे हुए हैं, अब आप सोचिए कि यहाँ है हम लोग इतने दिखाई दे रहे हैं और एक प्रोड्यूसर जिसके बाल उड़े हुए हैं, हाथ में वो वो हमें पेपर रखे जाता था और हमें नहीं पता, और सामने टेलीप्रॉम्प्टर, हमें नहीं पता था कि क्या आने वाला है।
हम्म।
तो ऐसे वो पेपर एक बार रख के चले गए। अब जब रख के चले गए तो मैंने देखा कि उसमें एक लाइन आने वाली है और you know seconds का काम था कि पुराने ज़माने में लाइन होना चाहिए थी, पुराने ज़माने में औरतों को पर्दे में बंद रखा जाता था। तो उसके अंदर बंद के रा जो था वो उचक के बंद के साथ आ गया और खा उधर चला गया, तो लाइन बन गई कि पुराने ज़माने में औरतों को बंदर खा जाता था। लेकिन लेकिन ये Doordarshan की एक ट्रेनिंग थी कि मैंने कहा बंदर तो खा ही नहीं सकता औरत को, ये तो बंद रखा जाता, तो मैंने पढ़ दिया बंद।
आपने ठीक पढ़ा।
मैंने ठीक, हाँ, तो लेकिन ठीक पढ़ने के बाद मतलब पूरा जो दिमाग था वो हिल गया, तो उसके बाद दो ग्लास पानी पीना पड़े थे। तो हम लोग ये ये करते
ये बहुत होता था, बहुत होता था।
हम्म। अच्छा, थोड़ा सा एक फ्लैशबैक करें और आप लोगों का ब्रॉडकास्टिंग में आने की जो शुरुआत है उसकी कहानी भी बड़ी इत्तेफाक से शुरू होती है।
जी।
आपकी कहानी में एक जनाब के सिर पर बाल नहीं है, आपकी कहानी में एक जनाब सीढ़ी पर चढ़े हुए हैं और कुछ सुझा रहे हैं।
जी।
एक एक करके वो आप कहानियाँ सुना दीजिए, कैसे आप ब्रॉडकास्टिंग में आए?
पहले किससे सुनना, बगैर बाल वाली या बाल
आपसे।
नहीं, आप सुनाइए।
वाले? नहीं, आ, ऐसा है कि आ, मैंने शुरुआत की थी अनाउंसर की तरह, क्योंकि उस वक्त यंग लोगों को अनाउंसर के लिए लिया जाता था और न्यूज़ के लिए बुर्दबार लोगों की ज़रूरत थी।
जी।
तो जब दो तीन साल पढ़ लिया तो मैंने देखा कि अनाउंसर हमें जाना पड़ता था दो बजे, एक एक लाइन बोलना पड़ती थी, दस बजे नमस्कार करके वापस आना पड़ता था।
हम्म।
और जो न्यूज़ रीडर थे वो आते थे तीन बजे चार बजे, उन्हें न्यूज़ पढ़ी, अपना बुलेटिन पढ़ा और चल दिए। तो बड़ा बहुत एनवी होती थी, बहुत जलन होती थी।
हम्म।
तो वो हमारे मेंटोर थे जी डी शुक्ल, तो मैं उनसे कहती शुक्ल साहब हम कब न्यूज़ पढ़ेंगे?
हम्म।
तो कहते भाई वक्त आएगा, धीरे धीरे पढ़ेंगे, क्योंकि वो यंग लोगों को नहीं इनकरेज करना चाहते थे। तो मेरी अनाउंसमेंट की ड्यूटी थी और उस दिन जो न्यूज़ रीडर थे वो गोपाल कौल थे। अच्छा, उनका ये मसला था अब लोगों के साथ कि वो न्यूज़ नहीं पढ़ना चाहते थे, वो प्रोड्यूसर बनना चाहते थे। तो उस दिन वो आ गए और आके उनकी ड्यूटी थी, वो बाल मुंडवा के तशरीफ़ ले आए। तो ज़ाहिर है उनको इस इतनी खूबसूरत शख्सियत को तो नहीं पेश किया जा सकता था। तो पूछा कि कौन है भाई, सलमा है। हमसे कहा तो हम फ़ौरन तैयार हो गए, जी जी बिल्कुल। ये नहीं पता था कि होने क्या जा रहा है, क्योंकि तीन चार लाइनें बोलना और पंद्रह मिनट कैमरे के सामने रहना without films is a hell of a job.
हम्म।
तो हम तैयार तो हो गए, लेकिन जाके जब पढ़ा तो पंद्रह मिनट का बुलेटिन हमने सात मिनट में ख़त्म कर दिया, क्योंकि इतनी रफ्तार से पढ़ा। और हम अंदर गए तो बहुत खुश थे कि भाई यहाँ पर तो सब लोग बहुत वाह वाह कर रहे होंगे, सब सर पकड़े बैठे हुए थे क्योंकि उनको फिल्म चलाना पड़ी, रुकावट के लिए खेद देना पड़ा। फिर डिसाइड हुआ कि भाई अब इनको ट्रेन करें।
हम्म।
तो इस तरह से मुझे ये मौका मिला and I am so happy about it.
जी, आपकी कहानी।
कुलदीप, न्यूज़ पढ़ने से पहले आ, मेरी आवाज़ को पहचाना गया, very frankly।
Voice of America वाली। जी।
जी, वो भी क्या हुआ कि मैं जैसे बताया इंजीनियरिंग का स्टूडेंट और मेरे कॉलेज में एक ऑडिटोरियम बन रहा था। तो ऑडिटोरियम में वो अमेरिकन्स, चार अमेरिकन्स उसकी कैलिब्रेशन के लिए, एकूस्टिक कैलिब्रेशन बोलते हैं जिसे, स्पीकर्स लगा रहे हैं।
हम्म।
तो हम तीस चाल चालीस विद्यार्थी, जिसे डेस्टिनी मैं इसलिए कहना चाहता हूँ, नियति क्या चीज़ होती है, तो हॉस्टल से उठ के तीस चालीस स्टूडेंट देखने चले गए भाई ये कैसे होता है काम।
भाई इस पर इतनी तवज्जो क्यों दी जा रही है? सो जिस तरह से सब आप लोग बैठे हुए हैं तो हम लोग खड़े होकर देख रहे हैं, और एक अमेरिकन जो नीचे माइक्रोफोन के पास उसको बोला you do this, you do this, जो कर रहे हैं, उसने बोला हे कम here, मुझे ही बुलाया गया। क्यों बुलाया गया मुझे मालूम नहीं, और उन्हें कुछ मालूम नहीं था। और इससे पहले आ, मैंने कभी ज़िंदगी में इस तरह से कोई माइक्रोफोन को कॉलेज में बैंड बैंड की वजह से फेस कर लिया हो, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि माइक्रोफोन की इतनी अहमियत होती है, है ना।
हम्म।
तो इसे say something on the microphone, so जिसे हम लोग ऑडियो चेक कहते हैं। सो नॉर्मली ऑडियो चेक क्या होता है, one two three four audio check, audio check, one two three, यही करेंगे ना। मैंने बोला यार गोरे को क्या समझ आएगी, चलो कुछ शेरो शायरी करते हैं, है ना, और कुछ इसके ऊपर बोलते हैं गोरो कमबख्तो हमारा ही खाते हो और हम पे इस रोब जमाते हो, कुछ इस तरह से मैंने। सो इससे क्या होगा कि मेरे जो बाकी फ्रेंड्स हैं वो भी मुतासर हो जाएंगे, वो मजाक करने की जो आपकी आदत होती है।
हम्म।
तो बोल रहा था, तो वो जो सीढ़ी पे चढ़ा हुआ था वो जीने से नीचे उतरा, जो कहने इसे काम हियर, बेटा यहाँ तो इसको हिंदी समझ आ गई है। और उसने पहला जो जुमला इस्तेमाल किया उसने भी यही कहा, don't you think you are wasting your time man. मेरा कमबख्त माँ बाप इतना पैसा खर्च कर रहे हैं मुझे पढ़ाने के लिए, हाँ, और अब इंजीनियरिंग के चौथे साल में आके पूछ रहा है you are wasting your time. I am so sorry, I couldn't get it. He says have you heard your amplified voice through microphone, what happens? ऐसे नहीं, इस पर कभी इस तरह से गौर नहीं किया। तो बोला माशाल्लाह बहुत अच्छी आवाज़ है, आप ऐसा करिए, हम लोग USIS से आए हैं, वो कर्जन रोड पे है जिसे अब कस्तूरबा गांधी मार्ग कहा जाता है, इधर आइए और हमारा एक छोटा सा यूनिट है VOA। तब BBC सुना था लेकिन I never knew what VOA stood for,
हम्म।
है ना भाई।
Voice of America.
तो वॉइस ऑफ अमेरिका भाई VOA कहते हैं इसे। हाँ। तो हम बड़े मज़े में चले गए वहाँ पर, और पहली मर्तबा हमने फोर्थ फ्लोर पे उनके बहुत अच्छा स्टूडियो देखा, और वो बड़े बड़े स्पूल्स, और पहली मर्तबा मालूम पड़ा कि ये वाला स्टूडियो होता है और ये कंट्रोल रूम होता है, उसके बीच में दो दरवाजे होते हैं, उसमें वैक्यूम रखा जाता है, तमाम बातें।
हम्म।
तो हमको एक स्क्रिप्ट पकड़ा दी गई कि आप जाइए और पढ़िए। तो जिस तरह से आप फोल्ड करके पकड़े हुए हैं, हम भी फोल्ड करके ही स्टूडियो के अंदर चले गए।
जी।
इतने कॉन्शियस थे ज़िंदगी में कि हम समझ नहीं आ रहा था क्या करें।
हम्म।
तो वो बाकी पांच अमेरिकन्स थे, लेकिन हिंदी सेक्शन के जो हेड थे वो थे शास्त्री साहब। So when I open the page, तो मैंने कहा ये तो हिंदी में है भाई, तो होंगी कोई दस से बारह पंक्तियाँ होंगी। सो मैंने कहा चलिए, मैंने कहा भाई अब बाहर तो निकलूंगा नहीं, और ना तो ये शो होने दूंगा कि मुझे हिंदी छोड़े हुए तकरीबन सात आठ साल हो चुके हैं।
हम्म।
सो I went in और पढ़ना शुरू किया।
इससे पहले ओरेटरी कभी नहीं की थी माइक्रोफोन के आगे। गाना गाया था, वो जो कॉलेज में होता है।
हम्म।
I was a professional drummer, I used to play drums for the college, वो अलग बात है, लेकिन कभी इस तरह से इतनी संजीदगी के साथ कभी ओरेटरी स्किल नहीं शो की थी अपनी। बोलना शुरू किया यार दस बारह लाइनें। सो जो तमाम लोग उसमें कंट्रोल रूम में थे, तो उनके जो तासुरात, उनके जो हाव भाव थे, उससे मालूम पड़ा भाई ये लोग पसंद कर रहे हैं।
हम्म।
So when I open one door, he says come out, come out. So Shastri, how is it? उन्होंने शास्त्री से पूछा। अब मेरे को कहने लगे वाह वाह माशाल्लाह, क्या गला पाया है, आपने सुना कभी अपने आप को? तो मैंने कहा यार गोरा भी यही कह रहा था, है ना। He says हाँ देखो बेटा, हिंदी एक ऐसी भाषा है जिस तरह से लिखी जाती है उसी तरह से बोली जाती है। अगर आपने प्रतिभा की छोटी ई की मात्रा का ख्याल कर लिया होता तो आप प्रतिभा ना पढ़ते।
हम्म।
तो अब ये प्रतिभा था, इसमें बस यही था। So I said can I do it again?
हम्म।
बोला हाँ एक बार और कर दीजिए। एक बार और कर दिया। When I came out, आप लोगों के लिए बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है ये, जब मैं बाहर आया तो उन्होंने कहा very nice, we have canned it and will try to broadcast it tonight. वो रात को थ्रू पर्टिकुलर सिस्टम जाता था, है ना, वो मेरे ख्याल ऑल इंडिया रेडियो से टाई अप था उनका, उस टाइम हाई पावर ट्रांसमीटर्स होते थे, किस तरह से क्या होता था। Kuldeep, no exaggeration, when I came out, मैंने बोला वो काउंटर पे जाइएगा जरा। ये पहली बार, पहली मर्तबा सब कुछ हो रहा है, इससे पहले स्टूडियो भी नहीं देखा था।
जी।
कड़कता 1977 में सौ रुपए का एक नोट दे दिया गया। आप ये सोचिए, मेरी mess fee non vegetarian food की 95 रुपीस पर मंथ थी, और आपको 10 मिनट के बाद सौ रुपया मिल जाए तो आप तो गिर जाएंगे। So I said, what is this? Is it, that's, that's your fee. I said, what? समझ नहीं आया। मैंने हैव कॉफी। सो अभी आप आए तो स्टूडियो में और प्रैक्टिस कर लीजिए। They use the word. So मैंने पहली बार देखा कि वो कैंटीन में कॉफ़ी के साथ बियर भी मिलती है, है ना। तो वो सौ रुपये और बियर का कनेक्शन ये था कि अगर मैंने कॉलेज में बता दिया कि आज मुझे सौ रुपये मिले हैं, तो वो कम वक्त अपनी बियर कैलकुलेट कर लेंगे सब, है ना, कि कितनी आती हैं इसमें। सो आई जस्ट, मैंने क्या किया, उस सौ रुपये को अपने मतलब मौजू में, जराबों में छुपा लिया। एक तो चोरी ना हो जाए और एक मेरे रूममेट्स को ना मालूम पड़े। तो खैर मैं जब बाहर निकला, उसके बाद उन्होंने एक पर्चा और पढ़वाया, सौ रुपया और दे दिया। ये मैं अमेरिकन्स की बात बता रहा हूँ मैं आपको। वो आपको अगर if they spotted the talent, उनको मालूम है कि आप इसको प्रोत्साहित कैसे करना है।
इस तरह से मैं वापस आया साहब, यहाँ से मेरा सिलसिला शुरू हो गया। लेकिन घर में मैंने छः महीने तक नहीं बताया।
अच्छा, ऐसा क्यों?
वालिद साहब फौज में थे, उन्होंने पागल है, भांड बनोगे बड़े होके, ये क्या कर रहे हैं आप?
स्टंट राइडिंग भी करते थे वाले साहब।
वो बाद में जब इंजीनियरिंग कर ली तो खैर ये तमाम चलता रहा।
जी।
इन इस दौरान मेरी कुछ वॉइस ओवर्स के लोगों से मुलाकात हो गई। तो विज्ञापन प्रसारण सेवा दिल्ली में शुरू हुई थी, तो उन्होंने कहा हमारे यहाँ पर मेल वॉइस की कमी है, तो आप आइए कुछ बोलना शुरू कीजिए। तो I used to poke my nose everywhere, like I used to write for them, musician तो था ही, मैं म्यूजिक कंपोज कर देता था। तो ये तमाम चीज़ें करते करते तो हर चीज़ के बदले मैंने म्यूजिक कंपोज किया पचास रुपये, स्क्रिप्ट लिखी पचास रुपये, वॉइस की पचास रुपये। तो दो सौ रुपये घर जब मैं लेकर आता था तो कमाल था।
और
Then I started telling my parents कि ऐसे ऐसे मैं करता हूँ और ये करना, अरे ठीक है ये हॉबी अपनी ख़त्म कर लीजिएगा, लेकिन करेंगे आप इंजीनियरिंग ही, नौकरी करेंगे आप। वो जो टिपिकल उस ज़माने की जो एक बेसिक मानसिकता होती थी, है ना, तो उस हिसाब से ये मेरी शुरुआत हुई। And then I joined Escorts, जो मोटरसाइकिल्स बनाते थे। उन दिनों में एक बॉबी फिल्म आई थी, आपको याद होगा, उसमें ऋषि कपूर एक मोटरसाइकिल चलाते हैं डिम्पल कपाडिया के साथ बिठा कर।
जी जी।
तो जिसने सेकंड किया था, तो एस्कॉर्ट्स ने वो मोटरसाइकिल लॉन्च की थी, उसका नाम था जीटीएस, छोटी मोटरसाइकिल थी। तो जैसे एक यूथ को शौक होता है, तो I was always a biker, तो बहुत शौक था मुझे। मैंने कॉलेज के ज़माने में भी बुलेट रखी हुई थी। हुँ? तो जब मैं चला रहा था तो तो कहने लगे थे आप ये इन इस मोटरसाइकिल को आप since you have opted for commercial sales में आए, तो क्या आप इसको ख़वातीन में, महिलाओं में इसको प्रसिद्ध कर सकते हैं, प्रचलित कर सकते हैं? बहुत मुश्किल काम है ना मोटरसाइकिल उस ज़माने में लेडीज़ में बेचना।
जी।
सो आई गर्ल्स के बीच में फिर मैं शोज़ किया करता था। तो वो फिर then I learn stunt riding, तो उन्होंने सिखाई जिन्होंने बॉबी में सेकंड किया था, प्रेमलाल, वो मेरे गुरु थे। देन बहुत कुछ किया। देन माय पेरेंट्स से या तो घर छोड़ दो या ये कर लो, क्योंकि एक्सीडेंट हो गया, you know, एक उसी उसी शो में हुआ था। खैर ये तमाम तो इस तरह से, पर ये वॉइसिंग के साथ साथ ये मेरा इस तरह से, जैसे सलमा जी ने बताया कि इनके साथ क्या हुआ, फिर मेरे साथ भी एक बहुत पॉपुलर पंजाबी का शो आता था।
जी।
मेरी मातृ ज़ुबान पंजाबी है, I speak Punjabi very well.
जी।
हाँ, तो एक बहुत पॉपुलर शो था।
आपके दादाजी सिख, फादर सिख।
इस मेरे फादर भी सिख थे, हाँ, वो वो पगड़ी पहना करते थे।
जी।
अब हम लोग उस परिवार से हैं जहाँ बड़ा बेटा सिख बनाया जाता था, मन्नत मांगी जाती थी। पंजाब में ये जानते होंगे, एक तरह का बहुत बड़ा एक रिवाज था ये। सो मैं I also I can speak Punjabi very well. तो एक प्रोग्राम आता था सरब सांझी गुरबाणी करके, वो प्रोग्राम मैंने जब किया तो उसमें I was sounding like a preacher. ਆਤਮਾ ਦੇ ਸੁੱਖ ਲਈ ਟੈਕਸਲਾ ਟੀਵੀ ਦੇ ਨਿਰਮਾਤਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਰਬ ਸਾਂਝੀ ਗੁਰਬਾਣੀ, कोई बोले राम, तो इसमें एक, एक शब्द चल जाता था।
हम्म।
सो दे ऑल थॉट I मैं कोई प्रीचर हूँ, कोई गुरुद्वारे का बड़ी सी दाढ़ी वाला इंसान होगा ये।
when I did this. तो वो मैं जब करता था तो टेलीविज़न ने तब कहा कि आप इसको रेडियो से टेलीविज़न में भी कन्वर्ट कीजिए।
हम्म।
तो उनको था कि इसको, तो क्या होता था, गुरबानी को मैं एक्सप्लेन भी करता था, वो तो पढ़ के करता था, मुझे उसका मतलब नहीं आता था।
जी।
तो उन्होंने कहा कि आप इन्हीं को ले लीजिए जिनकी वॉइस है। तब मेरे को कहा गया, जो कैमरा उस ज़माने में कैमरा पर्सन नॉर्मल फ्रीलांसर्स नहीं होते थे, फ्रीलांसर्स भी मिलते थे तो Doordarshan से ही मिलते थे। तो वो जो लेने आए थे उन्होंने कहा कि आप हमारे यहाँ पर न्यूज़ रीडर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म।
तो इस तरह से शुरुआत हुई मेरी।
और यहीं पर एक मतलब थोड़ी सी हिचक के साथ ये सवाल मैं पूछ रहा हूँ आप दोनों से, जब पहली न्यूज़ रीडर के तौर पर नौकरी लगी तो वो साल कौन सा था? मुझे मालूम है आपका 1967 था। उस समय तनख्वाह कितनी मिलती थी?
आप, आप बताइए।
हाँ बताइए सर।
नहीं, हमारी तनख्वाह तो शायद बारह सौ से शुरू हुई थी और जब हम बिल्कुल प्रमोशन पे पीक पे पहुंच गए तो दो हज़ार थी।
जो कि मतलब 67 के हिसाब से तो खासा अमाउंट है। हाँ। अच्छा।
तो आप ये पूछ के हमें क्यों हमारा दिल दुखा रहे हैं?
<laughs>
मतलब <laughs> मतलब वो याद जो हम उसे दिल से निकाल चुके हैं तो आप हमें उसको याद दिला रहे हैं। तो हाँ, लेकिन ये बात ज़रूर है कि वो बहुत लकी पैसे थे, क्योंकि वो पैसे तो इतने से थे, लेकिन उसने जो कुछ हमें दिया वो बहुत बेशकीमत है, वो किसी के पास नहीं है।
हाँ। हम्म। आपने किस साल में?
नहीं, मैंने 82 एंड में जब एशियाड हुआ था उसके एकदम बाद हाँ, 82 में पहला बुलेटिन पढ़ा। तो दो तरह के बुलेटिन होते थे हमारे ज़माने। एक नया नया एलपीटी शुरू हुआ था, लो पावर ट्रांसमीटर, ताकि उसकी रेंज बढ़ सके। तो सलमा जी नेशनल पढ़ती थी और हम लोग जिसे लोकल न्यूज़ कह लीजिए एक तरह से, छोटे दायरे की खबरें, मतलब वो भी बाहर तक जाती थी।
हम्म। जी।
तो मुझे डेढ़ सौ रुपया पहले बुलेटिन का, आ, हमारे मैं मैं कैजुअल था, मैं इनकी तरह सैलरीड नहीं था, तो उसका डेढ़ सौ रुपया पहले मिला और फिर वो मेरे ख्याल ढाई सौ हो गया।
हाँ। जी।
इस तरह लास्ट में जब छोड़ा तो सलमा जी बारह सौ रुपया था।
अच्छा।
नहीं, मगर ये इनका मामला दूसरा था, मतलब ये डेढ़ सौ डेढ़ सौ करके दो हज़ार बना लेते थे, हमारे तो वहीं रहते थे।
हाँ, यस, ये होता था।
हम अच्छा, एक और बात क्या होती थी कि ये, मतलब इत्तेफाक से जो हमारे मेल न्यूज़ रीडर थे बड़े शरीफ थे, आ, पता नहीं क्यों थे, मुझे नहीं पता, ये भी बहुत शरीफ थे।
जी जी।
और तो आ, मैं परमानेंट थी, तो मैं हर वक्त तलाश में रहती थी कि कोई मिल जाए मेरे वक्त तो मैं उससे कह दूँ न्यूज़ पढ़ लो। तो मैं देखती थी कि अच्छा नारंग है, तो मैं कहती नारंग सुनिए, आप क्या मेरी संडे की न्यूज़ पढ़ लेंगे? इनको तलाश होती थी अपने डेढ़ सौ रुपये की, <laughs> तो ये फ़ौरन, और मुझे तलाश होती मुझे ब्रेक मिले। तो इस तरह से हमारा मेल न्यूज़ रीडर के साथ बहुत अच्छा तालमेल था, इसलिए मैं हमेशा इन लोगों की कदर करती हूँ।
जी।
और हम इस बात के लिए इनकी कदर करते हैं।
बिल्कुल।
अ, एक ये कि आपकी आवाज़ न सिर्फ शमी जी दिल्ली मेट्रो में है, भारत के बहुत सारे जयपुर, मुंबई, जहाँ पर भी हिंदी अनाउंसमेंट है, मतलब ऑलमोस्ट जी, वहाँ पर आपकी आवाज़ है।
हाँ, पूरे ऑलमोस्ट पूरे हिंदी हिंदुस्तान में है। जी
एक जगह आपने कहीं कहा कि आपके करियर का सबसे बड़ा ब्रेक था, क्या ऐसा कहा था?
जी, करियर का ब्रेक इन द सेंस कि जब आप एक खबरों से आपकी छुट्टी हो जाती है, आप Doordarshan में इतनी मकबूलियत हासिल कर ली, फिर धीरे धीरे अ, बहुत सारे चैनल आ गए और फिर कहीं Doordarshan थोड़ा सा खो भी गया, गुम होना शुरू हुआ।
हम्म।
एंड मेरा ये था कि I was already doing very well, साथ साथ मेरा अपना स्टूडियो है, मेरी अपनी प्रोडक्शन कंपनी खुल गई, अ, तमाम बड़े बड़े कमर्शियल्स मैंने बनाने शुरू कर दिए थे क्योंकि मैं कैजुअल था, बंदिश नहीं थी मेरे ऊपर।
जी।
सो ये एक जो साथ में सिलसिला चलता रहा वो मुझे हमेशा फ़ायदा देती रही। तो जहाँ तक मतलब वॉइस ओवर की बात थी या प्रोडक्शन की बात थी, वो भी ये था कि लोगों को बड़ा फ़ायदा ये मिलता था कि Shammi Narang के पास जाने का फ़ायदा है कि एक छत के तले सब कुछ मिले, कि अच्छा म्यूज़िक कर देंगे, स्क्रिप्टिंग कर देंगे, है ना, प्रोडक्शन कर देंगे।
हम्म।
तो ये जो तमाम बातें होती थी उससे क्या हुआ, एक अपने दायरे में मैं काफ़ी पॉपुलर हो गया। लेकिन उसके बाद Doordarshan रहा, पर खुदा नहीं चाहता था कि अब आपकी मकबूलियत में या आपकी कंटिन्यूटी में कोई ब्रेक आए।
हम्म।
तो जैसे ही 2001 की बात, 2000 की बात है, 2001 तक मैंने न्यूज़ पढ़ी। 2000 में मुझे फिर आ, एक ऑफ़र आई कि आप साहब ये 10-12 मैसेजेस हैं, तो अभी ट्रायल है, सो इसको आप इसमें इतने इतना खुश मत होइएगा। तो हमें भी नहीं मालूम था कि ये कितनी बड़ी चीज़ बन जाएगी।
श्रीधरन साहब ने बुलाया।
श्रीधरन साहब ने, वो भी क्या हुआ, उन्होंने कहा, उनकी मीटिंग हुई, उन्होंने कहा the two people I really like, there a lady, वो जो रिन्नी अंग्रेजी, उसको इसके लिए ले लेना, वन बॉय विद अ मुस्टैश है वो।
जी।
तो उन्होंने कहा वो हिंदी है Shammi Narang, या या टेक हिम, वो बड़ा कैजुअली उन्होंने कह दिया।
जी।
तो मेरे पास आया कि साहब ये कर दीजिए। तो हमने एक छोटा सा स्टूडियो मतलब कहीं गए और आई सेड ओके फाइन, हम कर देते हैं सब। तो हमें ये भी नहीं मालूम था कि वो मेरे ख्याल शायद शाहदरा से तीस हज़ारी तक वो लाइन बनी थी शायद, है ना, सबसे पहली लाइन थी इफ़ आई रिमेंबर करेक्टली।
हम्म, पहली, जी।
तो उसके ये था, तो पहली मर्तबा पर हमने कहा, हम वेयर वी स्टूड आउट, मेरे को लगा, मैंने रिन्नी से बात की, मैं रिन्नी यार ये हम अपने कमर्शियल्स करते हैं, इतना माल बेचते हैं, मतलब you know like from prime minister to Maggi noodle, everything we sell, but you know like इसको अभी काम करते हैं, ये मुख्तलिफ है, ये अलग है हर एक से, तो क्या किया जाए। तो उन्होंने कहा शम्मी यार वाकई वो एक जब गाड़ी चल रही होगी तो उसमें एक एम्बियंट साउंड होगी, तो उस आवाज़ को चीरने के लिए let's not do like commercial, उसमें हम थोड़ा एक मसनूई, एक आर्टिफिशियलिटी लानी पड़ेगी हमें, क्या करना पड़ेगा। तो मैंने कहा मैं नहीं काम करते हैं, उसमें हम लोग कहेंगे कि अगला स्टेशन रामपुर है, व्हाट एवर इट इज, है नहीं रामपुर कोई भी, बट चलिए है ना, कृपया दरवाजे से हटकर खड़े हों। नॉर्मली तो आप इस तरह से बात नहीं करते ना, पॉजेस जान के दिए गए, which he liked, he said this is what I wanted.
पॉजेस हैं इसमें कुछ। हम्म।
तो क्योंकि हिंदी भाषा में आप जब जल्दी बात करते हैं तो ये तो इस तरह के पॉजेस तो बड़े अननेचुरल लगते हैं ना जी, पर उधर ये वाली चीज़ काम आ गई।
हम्म। हम्म।
And then whole story started. उसके बाद हमने बहुत नेचुरल होने की कोशिश की, वो रिजेक्ट हो जाता था। उन्होंने बोला नहीं, स्टाइल यही रहेगा। बस फिर वो इस तरह से सिलसिला बढ़ता गया।
आपने हैदराबाद मेट्रो के लिए उर्दू में भी, तो अगर याद हो कि क्या लाइन थी, मतलब हम, मैं इमेजिन नहीं कर पा रहा हूँ कि हिंदी में आपकी आवाज़ ऐसी लगती है और इस तरह के पॉजेस हैं उर्दू।
उर्दू में भी किया जी। नहीं, उर्दू तो देखिए बेसिकली क्या था, नहीं नहीं बात वो नहीं था, बात वो नहीं था, नहीं नहीं मतलब उसमें ये था कि आप हजरात ख़वातीन गुजारिश है कि दरवाज़ों से हट कर खड़े हों, तो इस तरह से बहुत सारे हैं मेरे को तो, बिकॉज वो देव, मैं उर्दू पढ़ लिख नहीं सकता,
उर्दू में तो गालिब लगेंगे, उर्दू में बोल के बताओ।
अच्छा।
तो उर्दू को देवनागरी में लिखता हूँ मैं, है ना।
अच्छा।
नहीं मगर बोल के दिखाओ ना तुम, तुमने उर्दू में कैसे कहा हुआ हजरात ख़वातीन, ख़वातीन पूरा कहना पड़ेगा हलक से।
नहीं वो तो अब मुझे मैं भूल आ, हाँ वही वो, वो हमारे था ख़वातीन हजरात पूरा बोलते थे, और ये कि या मौज़ मुज़ाफ़िर कुछ ऐसा भी था, वो मेरे को याद नहीं, बहुत पुरानी बात
हाँ। हम्म।
जी जी।
होगी ना यार। इनफैक्ट अगर आप स्क्रिप्ट दे दें तो मैं एकदम, अब हज़ारों रोज़ पढ़ते हैं ना यार, अब हमको तो
अच्छा। जी। अच्छा, यहाँ बहुत सारे ब्रॉड, यंग ब्रॉडकास्टर्स या पोटेंशियल ब्रॉडकास्टर्स बैठे हैं और वो ये जानना चाहते हैं, आप दोनों से के लिए सवाल है, नुक्ते कैसे दुरुस्त करें?
जी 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 जी
नहीं, आप जब दोनों कहते हैं आप स्पेसिफाई करिए, हम दोनों एक साथ नहीं बोल सकते हैं हम।
नहीं नहीं, मतलब पहले आपसे है, नुक्ते कैसे दुरुस्त करें, मतलब अपने उच्चारण में बहुत सारे लोग जो उर्दू की तालीम लिए बिना आते हैं।
हाँ अच्छा, क्या नुक्ते की बताइए। इसमें मुझे ना जावेद अख्तर की एक बात याद आ रही है और बहुत मुझे सुन के वो बहुत अच्छा भी लगता है। उन्होंने ये कहा कि भाई हर ज़बान में कुछ का ना कुछ होता है, ज़ाल जो है हिंदी में शायद नहीं है, उर्दू में कुछ और नहीं है, लेकिन नुक्ते हैं, यानी आप जा बोल सकते हैं हिंदी में और ज़ा भी बोल सकते हैं, तो फिर नुक्ते गलत तरीके पे क्यों लगाए जाते हैं?
जी।
तो उन्होंने बताया कि लोग अक्सर आकर उनसे कहते हैं कि जावे साहब आप <laughs> जावे साहब क्या लजीज कबाब हम आपके लिए लेके आए हैं। तो कहना ये कि नुक्ता भाई वहाँ इधर इधर सही लगा दीजिए।
हाँ सही जगह पे लगाए।
हम्म।
तो सिर्फ यह है कि मसला सिर्फ यह है कि आजकल जो बच्चे हैं उनका भी कसूर नहीं है, उनको ज़बान की अहमियत नहीं सिखाई जा रही। और अगर मैं यहाँ कहने की लिबर्टी लेना चाहूँगी कि जो चैनल्स हैं वो भी इन बच्चों को ये नहीं बताती कि आपको ज़बान को किस तरह से सीखना है और क्या। ये, ये बच्चे इतनी मेहनत करते हैं, मैं बहुत फिर आई थिंक कई बार कह चुकी हूँ, दोबारा कहूँगी कि आप लोग एंकर्स न्यूज़ कास्टर जितनी मेहनत करते हैं उसको मैं सलाम करती हूँ। कितना प्रेशर आप पर, और आप सारा ब्रंट लेते हैं, हर क्रिटिसिज्म आप बर्दाश्त करते हैं, लेकिन ना तो आपको ये बताया जाता है कि नुक्ते कैसे लगाएं, ना आपको ये बताया जाता है ज़बान की खूबसूरती क्या है। जबकि हम लोगों को एक एक नुक्ते पे रोका जाता था।
हम्म।
हमारे यहाँ बाकायदा ड्यूटी रूम में एक बंदा बैठता था जिसकी शक्ल आज भी सोचते हैं तो घबराहट होती है।
वो यही बताते कि राष्ट्र, राष्ट्रपति आप कहें कि आपको राष्ट्रपति कहना, वो इतना सा जो राह है वो भी कहना, तो ये ट्रेनिंग होती है। तो ये इन लोगों का कसूर नहीं, या तो ये ख़ुद कोशिश करें नुक्ते सही लगाने की, वरना वही होगा कि जावेद साहब क्या अच्छे कबाब
हम्म।
हम्म।
आप
नहीं, उसमें वो किस्सा भी है कि एक जनाब नया नया सीख रहे थे और फिर वो ऐसी चीज़ों, ऐसी जगहों पे नुक्ते लगाने लगे जहाँ नहीं होता, हा के नीचे की हवा चल रही है।
हाँ।
हम्म हम्म हम्म।
तो एक बार उनकी माँ ने उनको घी लेने भेजा, तो वो अम्मा थी दुकान पर, उनसे उन्होंने कहा कि अम्मा घी है घी।
हाँ
तो, तो अम्मा ने कहा कि बेटा है पर इतना गाढ़ा नहीं है।
गाढ़ा नहीं।
हाँ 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 ये अच्छा, बहुत बार अब जैसे सलमा जी ने बताया कि कई बार होता है, छोड़िए उर्दू छोड़िए, नॉर्मल हिंदी में भी अब हमें याद है कि हम जैसे बहुत सारे लोग क्षमता बोल देते हैं, कोई बात नहीं, हाँ, लेकिन करेक्ट इज़ क्षमता, ठीक है।
हम्म। जी। हम्म। हाँ, क्षमता। हम्म।
तब नहीं बोला जाता था तो किस तरह से आपके गुरु किस तरह से ट्रेन करते थे, तो वो कहते थे कोने में खड़े हो जाइए और आप कशमता कशमता बोलते चलिए बहुत देर तक।
हम्म।
तो हम बोलते थे कशमता कशमता कशमता, बोला का रोक लो बाकी फेंक दो क्षमता, तो क्षमता निकला निकला। तो ये अब क्यों, देखिए आप कई बहुत बार हमसे सवाल किया जाता है और ख़ासकर ऐसे बच्चे हमसे पूछते हैं, अरे भाई हमने क्षमता बोल भी दिया तो कौन सी गलती कर दी, आपको समझ आ गया ना।
हम्म।
So normally then we fight, ऐसे नहीं, बात वो नहीं है, it's question how you stand out. मैंने अगर हकीकत में दोनों नुक्ते लगा दिए तो मैं करेक्ट हूँ, मैंने एक में नहीं लगाया तब भी फर्क नहीं पड़ेगा, तब भी ठीक है।
हम्म। हम्म।
लेकिन प्रॉबली अगर कोई उनमें से एक भी जानता हो, वे भाई ये मज़ेदार आदमी है, you know like number बढ़ गए ना आपके।
हम्म।
And I always give example to lot of people कि रही बात, अब बहुत सारे लोग कहेंगे अरे शम्मी साहब आवाज़ है तभी आप इसका खा रहे हैं, I said okay fine, forget. बात आवाज़ की नहीं है, आपकी मॉड्यूलेशन की है, आपकी पंक्चुएशन की है। हमारे फिल्म इंडस्ट्री में तीन बेहतरीन कलाकार हुए जो आवाज़ के मालिक हैं,
हम्म।
रज़ा मुराद साहब हैं, सुरेश ओबेरॉय हैं, अमिताभ बच्चन हैं। But why every time Amitabh steals the show? वो कमबख्त झूठ भी बोलता है तो सच लगता है, बिकॉज कन्विक्शन है उसके पास। वो कहाँ पॉज देता है, वो कहाँ मूड बदलता है, उसी का खाता है वो इंसान। मैं बॉडी लैंग्वेज की बात नहीं कर रहा, वो कुर्सी पे बैठकर भी जब बोलता है तो कहाँ रुकना है, और वो इट्स इनबॉर्न नेचुरल है उसके पास, वो संस्कार भी हैं पंडित जी के, वो अलग बात है।
हम्म।
लेकिन ये जो फिर रज़ा मुराद इस टाइम बेस्ट वॉइस ओवर होता, सुरेश ओबरॉय तो कमाल ही कर रहे होते अगर ग्रेन्स की बात करें तो, है ना, बैरिटोन की बात करें तो। तो ये जो तमाम बातें हैं ये सिर्फ आवाज से नहीं, when you work on the language also. पर अब सवाल सलमा जी ने जैसे सवाल किया कि क्या हम लोगों को इस तरह का एनवायरनमेंट भी मिल रहा है, नहीं मिल रहा?
हम्म।
क्या इस, इस तरह के गुरु मिल रहे हैं जो टोकते थे या रोकते थे?
नहीं मिलना चाहिए, बिकॉज चैनल जब इतना काम कर रही हैं, इतना कर रही हैं, तो उनको इस नई पीढ़ी को क्यों नहीं ये हुनर सिखाना है?
मेरा
जी।
मतलब नुकसान इस पीढ़ी का हो रहा है ना, इनमें टैलेंट है, मेहनत है, आगे बढ़ना चाहते हैं, they want to appreciate good language, तो फिर चैनल्स को चाहिए कि भाई इनको समझाएं, इनको बताएं, इसमें क्या मुश्किल काम है।
और इसमें कुलदीप सिर्फ तलफ़्फ़ुज़ की बात नहीं है, प्रोनाउंसिएशन की बात नहीं है, बात हमारी शब्दावली की भी होती है, एक वोकेबुलरी जिसे बोलते हैं, वो बैंक कितना स्ट्रांग है।
बिल्कुल।
मैंने आपसे, मैं आपको अगर आपसे कनेक्ट बनाना चाहता हूँ, एक संपर्क स्थापित करना चाहता हूँ, तो सबसे अच्छी बात, या आपके भी काम आएगी बात, कि हमने कहा कि कुलदीप मेरे घर के पास रहता है, डाकखाने के निकट है और वो गंगा के नज़दीक है, है ना, अरे चुन्नू मियाँ के करीब, तो आपने एक नियरनेस को चार शब्दों में आपने कन्वे कर दिया।
निकट, नज़दीक और करीब।
आप करीब भी कह गए, पास भी कह गए, नज़दीक भी कह गए, निकट भी कह गए। तो ये क्या होता है, उससे मोनोटनी टूटती है हर जो एक सेंटेंस की, हर जुमले की। तो ये भी सीखना बहुत ज़रूरी होता है भाषा के लिए। अब आप वैसे तो नॉर्मली आप न्यूज़ में कहेंगे साहब वो तो टेलीप्रॉम्प्टर पे जो लिखा हुआ आ गया आपने पढ़ दिया, लेकिन आप जब बाहर जाते हैं एंड व्हेन यू, सो इसीलिए हमेशा भाषा पे मैं, हम लोग और सलमा जी दोनों मिलकर क्यों तवज्जो देते हैं कि भाषा अच्छी सीखना या सही ढंग से बोलना इसलिए ज़रूरी नहीं है कि आपने कैमरा फेस करना है या माइक्रोफोन फेस करना है। ज़ाती ज़िंदगी में भी when you want to steal the show, if your oratory skills are, they carry the magnetism, उसमें एक चुंबकीय शक्ति है अगर उसमें, तो you know आपको कोई रोक नहीं पाता।
हम्म।
चाहे वो आप एक नॉर्मल इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, चाहे आप एक मैनेजमेंट के ट्रेनी बनकर जा रहे हैं या मैनेजर बनकर जा रहे हैं, भूल जाइए टेलीविज़न रेडियो को भूल जाइए, उसके बावजूद तो ये भाषा सही होना आपको बहुत काम देता है हमेशा।
जी। बिल्कुल। और एक सवाल यहीं से, मतलब आप ओरेटरी स्किल्स की बात कर रहे थे, जो आवाज़ में बेस है या अच्छी आवाज़ जो है, मतलब हमारे यहाँ सौरभ त्रिपाठी हैं, पता नहीं अभी हैं नहीं हैं, तो ये बड़े रोमांटिक प्रवृत्ति के आदमी हैं, लेकिन आवाज़ के मामले में ये गच्चा खा जाते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि अगर आपकी आवाज़ अच्छी है तो आपके प्रेम में सफल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आप जी।
ये तो मैं तो बहुत लेट हो गया इस मामले में।
खैर नहीं नहीं आ, मुझे तो लगता है वाई प्रेम ओनली यार। किसी को भी एक बेसिक आकर्षण पैदा करने के लिए अगर आप मतलब एक बहुत अच्छी देखिए ईश्वर ने आपको थाली तो बहुत अच्छी दी है जिसे आवाज़ कहते हैं अब उसमें परोसना भी आ जाए तो चार चार मतलब फिर तो सोने पे सुहागा है ना वो।
जी।
तो मतलब आप फिर अगर ये मतलब आप आवाज़ बहुत अच्छी है और आप मतलब गाना जितेंद्र का बजा दें उसके अंदर तो अच्छा नहीं लगेगा ना फिर अमिताभ।
नहीं, मुश्किल ये है कि हम लोग को जब न्यूज़ मेरी वॉइस ट्रेनिंग हो रही थी तो उस वक्त किसी ने सोचा भी नहीं था कि एक वक्त ऐसा आएगा जब lallantop में हमसे ये पूछा जाएगा कि अगर किसी को पटाना हो तो आवाज़ कैसी होनी चाहिए।
दैट्स व्हाई आई use हम बहुत लेट हो गए इस मामले में।
हाँ, तो अगर अगर ऐसा होता तो सबसे अच्छे जो टीचर होते नारंग होते, क्योंकि ये हर जज्बे को करके अभी भी कौन सा मैं आपके जो इश्क में मायूस हो रहे हैं?
सौरभ त्रिपाठी।
हाँ, नहीं तो उनको, हाँ आप बिल्कुल मा, मायूस ना हो, आप प्राइवेट कोचिंग लें नारंग से, और ये आपको आवाज़ के
और कसम से गारंटी है एक के साथ दो फ्री मिलेंगे आपको।
हाँ, आप बिल्कुल आप बिल्कुल मायूस ना हो।
उन्हें भी देर हो गई है, अब उनका भी घर बस रहा है,
हाँ ना चलिए
नहीं नहीं नहीं, उम्मीद मत हारिए,
लेकिन
हाँ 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 सो
कभी देर नहीं। हाँ।
एक सवाल और जो बहुत सारे नौजवान voice-over artist के बीच में, मुझे पता नहीं ये मिथ है या सच है, चूँकि समाज को और बेबी को बेस पसंद है आवाज़ में, तो उन्हें लगता है, और ये पता नहीं कहाँ से फैली, कि बीड़ी पीने से या सिगरेट पीने से आवाज़ में बेस आता है।
जी हाँ हाँ हाँ
आपने ये भ्रम सुना है?
मैं हमेशा बात करता हूँ इसकी, वो मुझे पहले करनी चाहिए थी।
हम्म।
सबसे पहले तो ये गलतफहमी को निकाल दीजिए, बिल्कुल निकाल दीजिए।
जी।
आपको एक बात बताता हूँ, voice-over artist जो होता है वो सिर्फ चार लाइनें नहीं पढ़ता। माशाल्लाह मैं साठ पार कर गया हूँ, आज भी चालीस पेज एक गो में पढ़ता हूँ। When it comes to, because आपको सुनकर हैरानी होगी, आप सिर्फ मेट्रो तक महदूद मत रखिए मुझे, जितने भी हिंदुस्तान में मॉन्यूमेंट्स हैं, लाइट एंड साउंड शोज चल रहे हैं, उसमें नाइन्टी परसेंट वॉइस मेरी जाती है और वो स्क्रिप्ट्स बहुत लंबी होती हैं। ठीक है, stamina is the most important thing. गले को छोड़ दीजिए। You know if you have a drag, आपने एक ड्रैग लिया, wow, then you probably sound very sexy, है ना, मैन कैसे हैं, तो ऐसा साला वो लगता है गरारे कर रहा है वो, है ना। बट मुझे लगता है जो stamina है, गला अलग चीज है और लंग पावर, फेफड़ों की जो आपकी ताकत है, भाई साहब सिगरेट पीने के बाद आपका वॉइस कीजिए आप कभी, अगर आप एक पेज से उसी सस्टेनेबिलिटी के साथ पढ़ जाएं तो मैं आपको मान जाऊं। सेकंड पेज पे आप हाफना शुरू कर देंगे
बिल्कुल।
बुरी तरह।
और ये मैं बार बार बच्चों को कहता हूँ, प्लीज़ प्लीज़ इस मिथ को, इस गलत फहमी को दिमाग से निकाल दीजिए। मेरे स्टूडियो में आते हैं बच्चे, सर ज़रा एक सिगरेट पी के आते हैं फिर देखते हैं।
नहीं नारंग, ये बताओ कि आवाज़ में दर्द कैसे पैदा किया जाए? क्या मतलब सिगरेट नहीं पी रहे, अब वो बेचारे अगर हैं किसी को इम्प्रेस करना चाह रहे हैं तो आवाज़ में सोज़ कैसे लाएं?
हाँ।
क्या गम खाएं या कोई इश्क में नाकामी?
हाँ,
क्योंकि आजकल के बच्चे तो इश्क में बहुत नाकाम होते हैं लेकिन उनको दर्द ही नहीं होता, तो वो वो गम
नहीं, ये अपना ये ये अपना तारुफ ही इस तरह से कराएं या बातचीत का सिलसिला आगाज़ ही ऐसे करें, माशाअल्लाह वो खातून को कहें क्या आवाज़ पाई आपने, ताकि वो भी कहें आपने भी बहुत अच्छी पाई है। <laughs> मुझे लगता है
नहीं, इससे काम नहीं चलेगा, इससे काम नहीं चले।
नहीं नहीं मतलब
ये इसके लिए बाद में अलग से एक सेशन
जी, एक
हाँ बेटा मैं
रखते हैं।
एक सेशन करवा लेते हैं इसके लिए, वर्कशॉप।
हाँ सेशन करवा देना और
हाँ,
जी।
और मेरे तलाक के पेपर तैयार करवा लेना।
अब थोड़ा सा जब आप लोग वापस, मैं उस दौर में आ रहा हूँ जब आप लोग खबरें पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे थे, कई दशकों का दौर था आपके लिए, तीन दशकों का, आपके लिए भी मेरे ख्याल ढाई दशक, दो, हाँ, ट्वेंटी टू ईयर्स।
जी। मैंने हाँ ट्वेंटी टू ईयर्स ऑलमोस्ट।
तो इस दौरान जो सबसे बड़ी खबरें आप लोगों ने पढ़ी, और जैसे हमें ये याद है, लोगों को भी याद है कि इंदिरा गांधी जी की हत्या जिस दिन हुई और सलमा जी उस दिन खबर पढ़ने आई तो उन्होंने गुलाब का फूल नहीं लगाया हुआ था।
जी।
इस तरह के ऐसे कौन सी ऐसी खबरें जो दशकों में एक बार आती हैं और आपको याद है कि वो खबर मुझे पढ़ी थी और उस समय क्या माहौल था?
जी बहुत याद है, मतलब होता है।
एक आप दोनों बारी बार आप बता देना।
नहीं, मेरी खबर तो याद ही है आपको, इनकी खबर सुनिए।
नहीं नहीं मतलब चलिए इंदिरा जी की अपने आप में एक दुखद घटना थी वो।
हाँ जी,
और उसके बाद जैसे राज कपूर का इंतकाल हुआ तो एक तो ये हुआ कि उन्होंने कहा कि सब पढ़ा भी मैंने, तो फिर नेक्स्ट डे एक रिपोर्ट जाती थी राज कपूर की स्टोरी कह लीजिए, उनकी एक यात्रा।
हम्म,
तो वो बहुत खूबसूरत किसी ने लिखा था, मेरे ख्याल गौरी जी होते थे, गौरी गौरी शंकर कपूर साहब एडिटर होते थे, उन्होंने लिखा था।
एडिटर,
तो वो उसी इमोशन के साथ पढ़ने का मौका हमें मिला, बिकॉज रात को आप वो खबर सुना के गए थे कि राज कपूर साहब नहीं रहे, और फिर उसी के ऊपर जब मैंने वो रिपोर्ट पढ़ी नेक्स्ट डे उस पर फिल्म बनती थी, फीचर बनता था।
जी,
तो मुझे याद है कि रितु नंदा जो उनकी बड़ी बेटी हैं, उन्होंने ख़ास तौर पर शिव शर्मा जी तब
हम्म,
हम्म, डायरेक्टर या
हमारे डीजी होते थे, उनको ख़त लिखा कि आप फिर मतलब कि ये ये क्या क्लिप हमें उस ज़माने में इतना आसान नहीं था, वो वीसीआर बने, वो वी आ, क्या बोलते थे, वी वी हाँ वीसीआर बोलते थे ना उस टेप को, है ना।
वीटीआर,
आ, तो वो वीसीआर क्या मिल, वीसीआर नहीं उसको नहीं, नहीं वो टेप को क्या बोलते थे, हाँ वीएचएस, अब
वीटीआर होता है, वीटीआर।
हम्म,
बिल्कुल सही कहा आपने, वी वी हाँ वीएचएस होता था, वो मंगाई जाती थी, उस पर ट्रांसफ़र करना मुश्किल काम होता था।
अच्छा,
अब तो डिजिटली आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं ना सब कुछ। तो उनसे मांगा गया, तो उन्होंने कहा था खासकर give my compliments to the voice also.
तो ये का मतलब वो घटना दुखद थी, लेकिन उस वजह से जैसे उपहार ट्रेजिडी, क्योंकि मैं उधर से ही, मैं साउथ दिल्ली में रहता हूँ तो वहीं से आ रहा था, तो फायर ब्रिगेड ने रास्ते बंद कर दिए थे और मैं न्यूज़ पढ़ने ही आ रहा था, मुझे मालूम नहीं था कि रास्ते क्यों बंद किए गए हैं।
जी।
तो आग लग गई, आग लग गई, आग लग गई, तो वो रोज़ गार्डन हाउस खास की तरफ से लेकर हमें पहुंचे थे सब। तो उसी खबर को आपने पढ़ा कि आज इतने लोग इसमें मतलब मर गए इस
सलमा
कुलदीप, न्यूज़ का एक अनरिटन रूल था उस वक्त, और मैं इसलिए यहाँ ये बात निकाल लूँगी, शायद वो सवाल आप नहीं पूछ रहे जो बहुत ज़रूरी है।
ट्रेजेडी में।
हमेशा लोगों को मुझसे शिकायत रही कि मैं मुस्कुराती नहीं थी, बाद में थोड़ा सा मुस्कुराती थी।
जी।
और तो न्यूज़ का एक अनरिटन लॉ है कि आप न्यूज़ पढ़ रहे हैं लेकिन आप न्यूज़ में इन्वॉल्व नहीं हैं। मतलब न्यूज़ के इतने वेरिएशंस हैं, कभी इनाग्रेशन है, कभी पॉलिटिकल न्यूज़ है, कभी किसी की डेथ है, कभी ट्रेजेडी है, तो you have to be very impartial and and very appropriate.
and impersonal.
रहा सवाल इसका कि गुलाब लगाने, तो ज़ाहिर है आप मौके के हिसाब से ही अपने आप को ड्रेसअप करें, विच इज़ अ बहुत एक्सेप्टेड चीज़ है।
जी।
इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्सा ये है कि हमारे साथ एक न्यूज़ कलीग थी जिनको मुस्कुराने की आदत थी बहुत, मतलब वो तो पढ़ती वो न्यूज़ मुस्कुरा के थी। अब वो जब आप न्यूज़ रॉ में पढ़ रहे हैं तो आपको पता नहीं ना कि आगे वाला क्या आ रहा है, तो वो मुस्कुरा ही रही थी कि आगे न्यूज़ आई कि हमें बड़ा खेद ही बताती हूँ आपको कि सो इन सो का देहांत हो गया है, तो वो भी मुस्कुराहट के साथ चला गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुस्कुराना हर जगह ठीक नहीं है, बहुत ख़तरनाक चीज़ है। और ठीक है, न्यूज़ सोबर है, उसमें आपको बिल्कुल ऑब्जेक्टिव रहना है और एक चीज़ बहुत सोबराइटी से आपको कन्वे करना है।
सो जी।
और दूसरी बात कुलदीप, बड़ा आप जिस तरह की बात, टेक्निकल ग्लिचेस की वजह से भी कई बार आप, अब तो बहुत कुछ बहुत बढ़िया हो गया सब कुछ, टेक्निकल ग्लिचेस भी हमारे ज़माने में बहुत होते थे।
हम्म।
अब उसमें हंसी आएगी, रोना आएगा, वो अनकंट्रोलेबल होता था। मुझे याद है कि आ, बहुत पहले की बात है कि एक ज़माने में 20 मिनट की न्यूज़ को 25 मिनट कर दिया जाता था, हर सैटरडे को 5 मिनट सॉफ्ट स्टोरी लगा दी जाती थी। वो सॉफ्ट स्टोरी या तो आपको वीओए से, यूएसआईएस से मिलती थी या बीबीसी से मिलती थी, है ना। बड़े बड़े वो हाई बैंड की टेप्स आती थी, उसको लगा दिया जाता था। तो मैं कई बार ये किस्सा सुना चुका हूँ, सलमा जी तो बहुत बोर हो गई होंगी सुन के। अब हाँ नहीं नहीं, तो वो नहीं, उन्होंने कहा कि आप साहब हमें बड़ी खुशी है कि हिंदुस्तान को एक ख़ास किस्म का गैंडा पाया गया।
पांडे वाला।
हम्म अब वो कम, अब अब गैंडा पाया गया है तो नेचुरली गैंडे की फिल्म चलेगी। अब वो गैंडे की फिल्म चली नहीं, कैमरामैन ने सोचा चल पड़ी, तो उन्होंने कहा चल रही है तब तक मैं इनको डीफोकस फोकस करके एक बारी हमेशा हर थोड़ी देर में फोकस कर लिया करते थे। अब वो मुझ पे ही फोकस कर रहे हैं, डीफोकस कर रहे हैं कि भाई यही गैंडा देख लो।
है ना? तो मतलब तो ये जो छोटी छोटी, अब आप देखा कि यार ये तो गेंडा चल रही है और मैं गेंडे के बारे में बोल रहा हूँ और ये कमबख्त मुझ पर ही फोकस नहीं फोकस कर रहा है।
हम्म।
तो आप बताइए अपनी हंसी को कंट्रोल कैसे करेंगे आप ना? अब मैं और एक और न्यूज़, एक मोहतरमा हमारे साथ न्यूज़ पढ़ रही थी, मुझे याद है कि बिहार में बहुत बड़ी एक ट्रेजिडी हो गई थी और उसमें बहुत कोई महान शख्सियत, उनका इंतकाल हो गया, चले गए।
हम्म।
तो एक हमारे यहाँ क्या होता था, सलमा जी जानती हैं कि ख़वातीन के बड़े बड़े बैग्स वो यूँ रखती हैं, फिर यहाँ पर एक ग्लास। अब वो जो पढ़ रही थी, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, उन्होंने अपना बैग हटाना भूल गई, नीचे रखने की बजाय उन्होंने उसी डेस्क पे रखा हुआ है। तो तो उन्होंने फ्लोर मैनेजर कहा मैडम, रोल हो गया है ना। और मुख्य समाचार मैं नहीं पढ़ने थे, और जैसी बैग नीचे रखिए, उन्होंने बैग यूं उठाना था, यूं रखा हुआ यहां रखना था, तो नेचुरली इधर यूं उठाएंगे और यूं रखेंगी। उन्होंने उठाया, वो पानी के ग्लास पे पड़ा और हमारे वो बोर्ड से होता हुआ एज इफ कोई बच्चा अपना काम कर रहा है हमारे ऊपर, और हम बड़े संजीदगी के साथ खबर पढ़े और चर्र करके नीचे आपके पानी जाता जा रहा है। तो आप बताइए आप इसमें क्या कंट्रोल करेंगे?
हम्म।
आदमी तो ऊपर चला गया जिसके बारे में पढ़ रहे हैं आप, और नीचे आपके साथ कुछ काम हो रहा है, है ना, वो पानी गिर रहा है, वो बोर्ड से स्लिप होके आपके ऊपर गिरता जा रहा है। तो ये जो गुफअप्स हैं इनको संभालना, that's why use the word कि you are like a, you know, like you are you are like a pilot who believes in safe landing.
हम्म। हम्म।
उसको आपने पुराना डकोटा दिया हुआ है, लेकिन लैंडिंग सेफ होनी चाहिए। तो हमारे ज़माने में न्यूज़ यही होती थी। तो ये जो तमाम बातें कि जो आपके तासुरात हंसी आए ना आए, ये इन बातों पर भी निर्भर करता था।
जी सलमा जी, आप जब खबर पढ़ती थी तब तो कागज़ का दौर था, और वो मैं फुटेज अभी भी उसकी देखता हूँ तो इतना मुश्किल लगता है हमारे जैसे ब्रॉडकास्टर्स के लिए कि आपको नीचे भी देखना है और फिर बीच-बीच में कैमरा पे भी देखना है, और इस बात का भी ख्याल रखना है कि जिस लाइन पर थे वो लाइन मिस ना हो जाए और ऊपर नीचे ना हो जाए। बहुत प्रैक्टिस की ज़रूरत होती होगी।
तो आपको क्या लगता है मैं मोहनजोदाड़ो के टाइम में न्यूज़ पढ़ती थी? <laughs> नहीं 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 नहीं, मैंने तो गत्ते से भी पढ़ी और इन्होंने भी पढ़ी और टेलीप्रॉम्प्टर से भी पढ़ी।
आपसे कभी गूफ अप्स नहीं हुए इस तरह के कि? जी।
ऑटो क्यू से भी पढ़ी।
जी।
हाँ, ऑटो क्यू से पढ़ी। नहीं, वो ये सब ट्रेनिंग की बातें हैं कि आपको पता है कि कहाँ जाके कहाँ नज़र करना है।
हाँ, आपके साथ कभी कोई गूफ अप इस तरह का हुआ?
तो नहीं नहीं, बहुत गूफ अप्स हुए। अब सारी दर्द भरी दास्तानें आप क्यों सुनना चाहते हैं?
<laughs> अच्छी बात है, सुनिए यार।
हाँ, अच्छा ये बताएं, जैसे अ, हिंद, आप लोग हिंदी के समाचार पढ़ते थे और अंग्रेज़ी के समाचार दूसरी तरह से शायद लिखे जाते होंगे।
<laughs> हम्म हम्म
हिंदी और अंग्रेज़ी के जो समाचार लिखे जाते थे उस समय जो मैनेजमेंट था या जो समाचार लिखने वाले लोग थे, हिंदी और अंग्रेज़ी की ऑडियंस की सेंसिबिलिटीज़ को लेकर के क्या अलग-अलग जी।
बहुत अच्छा सवाल किया आपने, बहुत अच्छा सवाल किया। अब मैं इसका जवाब देता हूँ आपको। फ़र्क होता था, सेंसिबिलिटीज की, वो संवेदनाओं की बात थी।
या रिएक्टिव कौन सी ऑडियंस है।
हम्म।
अंग्रेजी वाली लेस रिएक्टिव होती थी, लॉजिकल होती थी, ये मान के चलिए, कहना नहीं चाहिए लेकिन इसमें कोई शक नहीं है।
हम्म। जी।
मुझे याद है जैसे 1984 के राइट्स हुए तो हिंदी में और अंग्रेजी में थोड़ा फर्क होता था। हम दंगों की बात कर रहे हैं तो हम कम करते थे, वेरस अंग्रेजी में कह दिया जाता था कि दंगे हुए, लेकिन हम कहते थे स्थिति काबू में, हाँ, और मतलब माहौल ठीक है। कोशिश ये करते थे कि कोई प्रतिक्रिया ना हो, रिएक्टिव ना हो लोग। अंग्रेजी वाले लॉजिकल हैं, रिएक्टिव नहीं होंगे, तो इतना एक फर्क डाल दिया करते थे।
हम्म।
मैंने मेरे मुझे पहले मालूम नहीं था, लेकिन जब गौर से सुनना शुरू किया मैंने, तब मुझे लगा कि हाँ, ये एडिटोरियल में करते हैं इस तरह से कि भाई ये जो ऑडियंस है ये संभली रहेगी, इसमें हो सकता है रिएक्शन हो जाए।
हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा कि सारे हिंदी सुनने वाले रिएक्टिव होते हैं, लेकिन इस तरह से बैलेंस किया जाता था।
जी। अच्छा, सलमा जी, बात के दौर में आपको किसी ने प्रस्ताव नहीं दिया कि अब एक जब प्राइवेट चैनल्स आ गए कि हमारे लिए एक शो कर दीजिए आप हफ्ते में एक बार आधे घंटे का?
मैं तो चाहूँगी lallantop में आके आजकल कुछ काम करूँ। आप आ, बात करिए अपने मैनेजमेंट से। <laughs> मुझे आपका प्रोग्राम बहुत पसंद आया।
जी, आपको मिले शम्मी जी इस तरह के प्रस्ताव?
अब शुरू में, बहुत शुरू में आया था, लेकिन एक मैं आ, मेरे एक पर्सनल जो मेरी लाइफ थी उसमें बहुत बदलाव आ चुका था। टचवुड,
नहीं, media भी तब बदल गया था, तो मैं इस लिहाज से भी ये सवाल कर रहा हूँ कि हम्म।
हाँ, media से नहीं, फिर क्या हो गया था कि मैं इसी तरह के, अगर या तो सब कुछ छूट गया होता ना, मैं खुद ही फिल्म मेकर बन गया था, खुद ही मैं बहुत सारी कॉर्पोरेट फिल्म्स बनानी शुरू कर दी, आ, अच्छा खासा पैसा भी मिल रहा था, तो फिर ये लगा कि I will be wasting my time now.
हम्म। जी।
मैंने अपनी इनिंग खेल ली, चाहे वो शोहरत की बात हो या एस्टैब्लिश होने की बात हो, वो ठीक है, वो अल्लाह मियाँ ने अच्छा कर्म किया है ना। पर ये जो था आम, कि अब दोबारा किसी चैनल में जाएं, कई बार लगता था अरे अच्छा यार कोई मिस तो नहीं कर रहा कुछ, लेकिन इतना ज़्यादा अपने प्रोफेशन में मसरूफ़ हो गया था, वॉइस चल रही है, माइक्रोफोन, कैमरा, माइक्रोफोन, तो क्योंकि उससे तो मैं वंचित था ही नहीं, तो ज़रूरत नहीं समझी कभी।
हम्म।
और सब लोग शुरू शुरू में बहुत सारे मैं जो ब्रॉडकास्टर्स या जो टेलीकास्टर्स या एंकर्स भी मिलने आते थे, कोई टिप्स लेने आ गए, तो मुझे लगता था चलो इसी में कॉलर्स आप यार बच्चे आते हैं, है ना, तो ये बहुत अच्छा लगा।
हम्म।
पर इस तरह की ज़रूरत महसूस नहीं हुई कि अभी जाके किसी चैनल के साथ जुड़ जाऊं। और फिर एक होता है ना, आप जल्दी मुतमईन, एक, एक जो संतुष्टि होती है आपकी, वो जल्दी हो जाती है कि यार ठीक है, बहुत भाई तुम थे क्या, ज़र्रा थे, वैसे ही लोगों ने पहाड़ बना दिया आपको, है ना? तो अब अल्लाह मियाँ से क्या मांगेंगे और यार?
नहीं, मान लीजिए अगर ऐसा कहीं बन जाता है अभी तो मैं मैं इस लिहाज से पूछ रहा हूँ कि जो अभी मिजाज है इनका टीवी का और जो उसमें जो दौड़ है, जो एक तेज़ी से खबरें पढ़ने का एक जो चलन है, आपको लगता है कि अगर आप अपने जो आप, आपका खबर पढ़ने का अंदाज़ था उसमें उस तरह के बदलाव आप कर सकेंगे, कर पाएंगे?
नहीं, मैंने I don't think we'll be able to fall in those shoes यार। I don't
नहीं, मुझसे अगर कहा जाएगा तो मैं उनका अंदाज़ बदल दूंगी।
जी।
बात तो तभी होगी ना कि अगर आपने इतना आप,
जी।
हाँ, मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि बेसिकली हो सकता है पीपल मे अप्रिशिएट,
हाँ।
हम्म।
बट अब मुझे लगता है कि लोग they are quite used to everything because you got a funny thing in your hand ना। अब वो रिमोट आपके हाथ में है, कुलदीप पसंद नहीं आया तो शम्मी पे चले गए, शम्मी पसंद नहीं आया तो इन बिटिया पे चले गए, you know like these kind of things you know.
हम्म। जी।
तो अब वो जो बात है कि आप अच्छा पढ़ रहे हैं बुरा पढ़ रहे हैं, ये हो गया कि एक तो क्या हो गया कि क्या हमारे आने से उसकी जो बेसिक अहमियत बदल जाएगी, क्रेडिबिलिटी की बात कर लीजिए या कुछ भी बातें कर लीजिए, तो I think let new generation do this.
हम्म।
मेरा मेरा मानना यह है।
जी। सलमा जी, आप वैसे ये सोशल मीडिया पे भी ये सवाल आया, हमने हमने ये बताया था कि आपसे आज मुलाकात हो रही है, तो सोशल मीडिया के जो हमारे यूज़र्स हैं उनमें से कुछ लोगों ने सवाल भेजे हैं और ये सवाल आया है कि सलमा जी आप क्या टीवी पर न्यूज़ देखती हैं, और रोहन सिंह का ये सवाल है, और फ़िलहाल बेस्ट एंकर कौन है आपकी नज़र में अगर देखती हैं?
वाह।
नहीं, टीवी पर न्यूज़ मैं माफ़ी चाहती हूँ नहीं देखती, क्योंकि आम, इतने चैनल्स हैं, इतने वर्जन्स हैं, तो मैं उतने कंफ्यूज नहीं होना चाहती। लेकिन मैं न्यूज़ से बाखबर रहती हूँ और मुझे पता होता है कि क्या हो रहा है। और दूसरा सवाल इनका क्या है कि बेस्ट एंकर कौन है?
अग, हाँ, आप आपकी आपका पसंदीदा एंकर कौन है?
नहीं, इस वक्त तो क्योंकि मैं lallantop में तो मैं कहूँगी कुलदीप हैं।
हाँ हाँ, देख लेता हूँ मैं, पर मैं सही बताऊँ मैं देखता भी हूँ और मैं क्योंकि जिसको पसंद करता हूँ तो उसका नाम मैं ज़रूर लूँगा।
आप देखते हैं टीवी पर खबरें?
एक संदीप चौधरी हैं, मुझे लगता है न्यूज़ 24 पे उनका छोटा सा एक प्रोग्राम आता है, वो भी इंटरव्यू करते हैं, लेकिन बैलेंस की जहाँ तक बात है शायद इस वजह से एक तो रिसर्च बहुत खूबसूरत है उनकी, बहुत अच्छी रिसर्च है उनकी और बहुत इम्पार्शल है, कहीं से भी किसी भी पार्टी के साथ या किसी पक्षधर नहीं लगते, इसलिए वो पूरा तबसरा जो होता है उनका जो पाँच मिनट का पहले उसको सुनता हूँ, फिर बाकी जो बातें होती हैं अगर वो अच्छी लगी तो देख लेता हूँ, नहीं तो मुझे लगता है वो पहले पाँच मिनट में वो जो प्रीलॉग कहते हैं जिसे, वही बहुत खूबसूरत लगता
जी। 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 हम्म। जी।
कुलदीप एंकर्स तो बहुत अच्छे अच्छे हैं, लेकिन उनका नाम लेने से बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, तो इसको आप राज़ी रखिए मेरी तरफ से।
जी। आ, ये बताएं कि एक सवाल ये था मेरे जहन में कि आवाज़ की जो पैमाइश है या कौन सी आवाज़ पसंद की जाएगी, वो सत्तर, अस्सी और नब्बे के दशक में क्या कुछ और थी और बाद के दौर में अब आप ये महसूस करते हैं वो बदली है? क्योंकि गायकी के संबंध में तो हम वो देखते हैं कि मोहम्मद रफ़ी जैसी आवाज़ें अब नहीं हैं गायकी में, थोड़ा मेलो, थोड़ा सा सॉफ्ट वॉइसेस ज़्यादा गायकी में पसंद की जा रही हैं। आप लोगों ने ये फ़र्क महसूस किया है कि एक जनरेशन जनरेशन जैसे बदली है, इसने बहुत ज़्यादा बेस वाली आवाज़ों को पसंद करना कम किया है?
हाँ हाँ नहीं वो भी है, और कोई बेस कोई बहुत बड़ी ये ये तो मिल गया तो चलो ठीक है, पर अब लोग इसको कहें कि इसकी बड़ी अहमियत है नहीं, नहीं तो मतलब हर एक्टर, मतलब आज Ranbir Kapoor doesn't have a bass voice और anything, is a good actor.
हुँ? जी। हम्म।
या मतलब आप बहुत सारे फिल्मी सितारे ही देख लीजिए, ज़रूरी तो नहीं कि हर एक की आवाज़ अच्छी है, उनका अंदाज़ अच्छा है।
जी।
एंड प्रॉब्ली अब सोसाइटी के साथ या समय के साथ, वक्त के साथ कैसे चला जाए वो अब उसमें वो जस्टिफाई कर रहे हैं। बाकी रही बात की कई लोग आपको अपना आइडल मानते हैं, आज भी मिलते हैं, सर हम तो आपको अपना आइडल मानते थे। कई बार शक होता है, लेकिन मैं फिर कहता हूँ हो भी सकता है। इसलिए आप जब एक रियलिटी शो के ऑडिशन में जाते हैं, जब रियलिटी शो में बच्चे आएंगे, इनसे भी छोटे बच्चे आते हैं वहाँ गाने के लिए, तो वो गाना लता मंगेशकर का या मोहम्मद रफ़ी का ही चुनेंगे अपने आप को प्रूव करने के लिए।
हम्म।
You know, उनको कभी नहीं आपने कहा होगा कि आप बादशाह गा दीजिए, है ना, प्रॉब्ली वो गाना उन्हीं का चुनेंगे। तो जहन में कहीं ना कहीं हर पूरी हर जनरेशन में है कि यार इनकी बात अलग थी।
हम्म।
तो which is a good point for us also. हम देवकी नंदन पांडे जी जो हमारे लिए पूजनीय हैं ऑल इंडिया रेडियो के, तो मतलब आज भी गूंजती है आवाज़।
जी।
तो इसी तरह से एक अस्सी साल का इंसान, you know like when he starts the show Kaun Banega Crorepati, you are still glued to your chair यार, आप उनको सुनना चाहते हैं और प्रकांड पंडितों वाली हिंदी बोलते हैं वो, तो कुछ तो मैग्नेटिज्म होगा ना उस इंसान में, खाली बेस वॉइस तो नहीं होगी ना।
जी।
तो मुझे लगता है एक बेसिकली आपके कंटेंट, आपकी पेशकश, आपकी कन्विक्शन, ये काम आ रही है आज।
सलमा जी, आप आप दोनों ही मतलब हमेशा विनम्र और शालीन होकर के खबरें पढ़ते रहे। निजी जीवन में गुस्सा निजी जीवन में भी नहीं आता था कभी, वैसे ही रहते थे?
नहीं, मुझे आम, पहले मैं बहुत रिएक्टिव थी, मतलब मैं बेसिकली तो बहुत शांति प्रिय हूँ, लेकिन मैं कोई बात होती तो बहुत रिएक्ट करती थी जल्दी। फिर मैंने रियलाइज़ करा कि आ, ये नुकसान तो आपका अपने ही हो रहा है, नहीं नहीं घर में है आपका स्टाफ है, आप उसे अगर गलत कर रहे हैं, आप चिल्ला के बात कर रहे हैं, तो उन पे ऐसा नहीं है, नुकसान आपका हो रहा है, तो आपका चेहरा ख़राब हो रहा है। और तो फिर मैंने उसका दूसरा तरीका निकाला कि बात बिल्कुल नरमी से करो और अपनी आँखों से गुस्सा दिखाओ।
हम्म।
तो वो मैंने, और उसके अलावा देखिए टाइम के साथ जब आप अपने अंदर इनवर्ट जाते हैं, मैं अपने अंदर बहुत काम करती हूँ अपने आप को सुधारने का, तो फिर आपके अंदर एक शालीनता आती है, एक पीस आता है जो आपको कोशिश से, वक्त से आप सीख जाते हैं।
तो वैसे आप जी गुस्सैल नहीं हैं पहले।
वो ठहराव। हाँ, मैं आ, हाँ बिल्कुल, मैं नहीं गुस्स रिएक्टिव रही हूँ लेकिन गुस्सा नहीं करती, कभी करती हूँ।
जी। हाँ, मैं आपके सुपुत्र का एक वीडियो देख रहा था जिसमें उन्होंने बत...
हाँ, वो मालूम, वो झूठ बोल रहे हैं। हाँ बताइए।
नहीं, उन्होंने आपने एक गाड़ी चेस की थी तीन चार किलोमीटर और
हाँ हाँ, वो बिल्कुल, हाँ वो कहते हैं, हाँ नहीं वो तो हिम्मत अभी भी, वो हिम्मत अभी भी है।
कि वो किस्सा बता दीजिए वो क्या है। हाँ।
हाँ, मैं पहले कार ड्राइव करती थी और पंद्रह साल तक ड्राइव किया। तो शुरू में ड्राइव करने में बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत ग्लैमर लगता था उसको जब ड्राइव करते थे। तो उस शायद पंद्रह साल पहले लोगों को आदत भी नहीं होगी कि औरतें लड़कियां ड्राइव करें। तो मैं एक कार ड्राइव कर रही थी और ये विलिंगडन हॉस्पिटल वहाँ में देखा एक बस वाला खेल खेल रहा था, मतलब कभी आगे ले जा रहा था कभी पीछे। तो फिर मैंने इसको डाला गियर में और <laughs> उसके आगे जाके गाड़ी खड़ी की और फिर बुला के उनका हशर ठीक किया। ये सही बात।
तो हशर ठीक किए का मायने ये निकाले जाए कि अच्छा।
हाँ, नहीं बहुत ज़्यादा भी नहीं करें, वो समझ गए कि हम नहीं करेंगे ऐसा।
हम्म।
और आपको कुत्ते भी पसंद नहीं है, डॉग्स पसंद नहीं है?
नहीं, ये नापसंद कहना, मुझे पेट सभी पसंद है, मैं उन्हें हैंडल नहीं कर सकती।
जी।
और ये लोग जो हैं झूठी खबर जो बता रहे हैं मेरे साहबजादे, इनको तो बहुत शौक़ है, तो वो प्रॉब्लम हो जाती है।
हम्म।
और वो मुझे भी बहुत टेम्पटेशन देते हैं कि आप भी दो तीन पाल लें, लेकिन मैं नहीं, मतलब मैंने जो पालना था वो पाल दिया।
जी।
अब <laughs> अब ये कोशिश मैं नहीं करूँगी।
जी। अच्छा, एक चीज़ और के Doordarshan पर ही आने वाले आपके पसंदीदा धारावाहिक कौन से रहे हैं?
हम्म। आजकल या नहीं, हम लोग बहुत पसंद था मुझे।
पहले भी जो आए हों, मतलब ऑल टाइम।
हम्म।
जी।
बड़े अच्छे आए।
नैना जी के जो म्यूज़िकल्स होते थे वाजिद अली शाह पे उन्होंने किया, वो बहुत पसंद थे मुझे।
हम्म जी।
और और कौन से थे हमारे?
वो देखो दादी दादी माँ जागी, बीबी नातियों वाली।
आ, हाँ एक नहीं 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 एक और, हाँ और एक और शुकुल जी ने किया था ना, वो, जो कॉमेडी था एक और, मतलब ये इस तरह के जो थे, और वो उसकी एक ऑथेंटिसिटी भी थी।
हम्म,
अभी भी दोबारा है तो मैं ज़रूर देखूंगी।
अब अब देखते हैं आप लोग टीवी सीरीज़ या फिल्में जो आती हैं, वक्त मिल पाता नहीं?
मैं नहीं देखती।
नहीं मुझे नहीं, बहुत क्रिकेट मैं बहुत देखता हूँ।
अच्छा, आईपीएल देख रहे हैं।
अब जैसे आईपीएल चल रहा है तो अब ये है कि ये तीन घंटे इसमें फ़ायदा ये, एक तो बीवी आपसे दूसरे कमरे में जाके देखती हैं, है ना, तो ये है कि आप अपना इत्मीनान से, मैं और मेरा बेटा हम आईपीएल पे डिस्कस करते हैं और ये टेलीविज़न मैक्सिमम हमारा स्पोर्ट्स पे यूज़ होता है।
फेवरेट टीम कौन सी है आपकी आईपीएल में?
मैं, मेरे मेरी फेवरेट टीम, मैं चेन्नई को, मैं बहुत साफ कह रहा हूँ मतलब आपसे।
मतलब किसको सपोर्ट कर रहे हैं अभी? चलिए, इस पे तो हाथ मिलाया जाएगा।
हाँ।
मेरी ओर से आ, सवाल इतने ही हैं, तो मैं एक बार माइक इस तरफ घुमाना चाहता हूँ।
नहीं माशाल्लाह आपने कुछ कम सवाल नहीं किए। अगर <laughs> अगर कुछ हसरत रह गई तो पूरी कर लीजिए,
हाँ हाँ हाँ
नहीं नहीं, और
क्योंकि अब हम काफ़ी देर से बैठे हुए हैं।
हाँ
आप आ,
और इन्होंने कह दिया गुस्सा नहीं आता इनको।
जी हाँ।
हाँ
सवाल, माइक कहाँ है? जी।
हमें सिखाया जाता है कि the show must go on, जो भी आपकी पर्सनल लाइफ में चल रहा हो।
Show must go on, जी। हम्म।
आपके साथ कभी ऐसा हुआ कि घर पर कुछ और हो रहा था, निजी लाइफ में कुछ और हो रहा था, but show had to go on, तो आप गए कैमरा के साथ?
बहुत बार, बहुत बार।
जी, किससे पूछना चाह रही हैं आप?
आप दोनों से।
नहीं, एक आप तय कर तय करिए ना किससे पूछेंगे आप।
चल मैं बता दूं आपको।
You must make a choice, क्योंकि हम दोनों एक साथ कैसे बोलें?
आप पहले बताइए।
अच्छा आप बताइए, आप बताइए।
अच्छा, मैं बोलूँ। नहीं, देखिए, हर प्रोफेशन का ये एक बहुत ज़रूरी हिस्सा है, that show must go on. तो हम लोगों की तो ये डिसिप्लिन में था ही, जैसे कि एक आम लोगों की ज़िंदगी है, हम लोगों की ज़िंदगी में भी सब उतार चढ़ाव थे। मुझे याद है कि आ, मेरी मदर की डेथ हुई और बहुत सडन डेथ थी उनकी, और उसके दो दिन के बाद मुझे आके अनाउंसमेंट करना था, लेकिन मेरे चेहरे से कोई पता नहीं लगा सका कि I have gone through this tragedy. So ये तो बहुत होता है और I think बहुत आम बात है, सभी के साथ होता है, और हम लोगों ने सबने इसको आ, आ, देखा है, बर्दाश्त किया।
हाँ, तो हाँ
तो आपने अपने आप पर वो डिसिप्लिन पर काम।
हाँ, और वो करना चाहिए, इसलिए करना चाहिए, इसे इसलिए कि आपकी पर्सनल ज़िंदगी का आपके प्रोफेशन से ताल्लुक़ नहीं है, because you are committed to your viewers, your audience.
करना चाहिए, नथिंग रॉन्ग इन that.
तो उनके साथ जो आपका कमिटमेंट है वो आपको पूरा करना है।
जब आप सालों साल एक ही काम करते रहते हो तो आप उस चीज़ पर कैसे काम करते हो कि आप और बेहतर हो? सबको लगता है कि आप रोज़ आते हो, कैमरा के सामने बैठते हो और आप पढ़ लेते हो, बट ईयर आफ्टर ईयर आप अपने आप पे कैसे इम्प्रूवमेंट लाते हो?
हम लोग नहीं लाते, लोग लाते हैं हमारे लिए।
अच्छा, मैं
कई बार क्या होता है, जैसे एक सबसे पहले होता है आपका जो ड्यूटी रूम के अंदर जो आपके प्रोड्यूसर्स बैठे होते हैं कंट्रोल रूम में, बाहर निकलते ही वो आपकी खामियों को गिनवाते हैं कि साहब आप बेहतर करना चाहें तो आपको ये करना चाहिए। जैसे सलमा जी ने कहा कि आप कपड़े इस तरह से पहन लीजिए, आप बोलने का अंदाज़ ये कर लीजिए, आप स्पीड कम कर लीजिए, ज़्यादा कर लीजिए, ये तमाम जो बातें थी इस तरह से you gradually you know you valorize yourself, you upgrade yourself. तो ये तो चलता रहता है हमारा। और फिर उसके बाद आते हैं जब आपको ख़त आ रहे हैं या ज़ाती ज़िंदगी में लोग मिलते हैं तो वो भी आपको बहुत सारी ऐसी बातें बता कर जाते हैं। वो अपने आप में एक ट्रेनिंग होती है और अपने आप को करेक्ट करने के तरीके होते हैं वो।
नहीं, मेरा ये मानना है कि चाहे कोई भी प्रोफेशन हो, उसका एक सैचुरेशन पॉइंट होता है। जैसे ज़ाती तौर पर मैं ये कहूँगी कि जब मैं अनाउंसमेंट पढ़ रही थी तो मुझे ख्वाहिश थी कि मैं न्यूज़ करूँ, और जब मैं न्यूज़ पढ़ रही थी तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं डायरेक्शन करूँ, और जब डायरेक्शन कर रही थी तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं इंटीरियर करूँ, और जब इंटीरियर कर रही थी तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं म्यूज़िक में चली जाऊँ। सो हर इंसान को अपनी कैपेसिटी के हिसाब से एक ऑल्टरनेटिव ढूंढना चाहिए अपनी पर्सनैलिटी की ग्रोथ के लिए। Because अगर आप अगर आप न्यूज़ में हैं मान लीजिए, या न्यूज़ रीडर हैं, तो आपकी कहानी वहाँ ख़त्म नहीं होना चाहिए। आप जैसे क्यों न्यूज़ जो आपने पढ़ी है वो ट्रेनिंग आपकी एक दूसरी जगह काम आएगी।
जब लोग ये कहते हैं कि इसलिए मेरी ज़िंदगी में रिटायरमेंट कभी नहीं आया, इसलिए नहीं आया और ना मुझे पता चला कि मैं रिटायर हूँ, क्योंकि मेरी एक कंटिन्यूटी थी। मैं न्यूज़ पढ़ रही थी, डायरेक्शन कर रही थी, डायरेक्शन ख़त्म हुआ कुछ और कर रही थी, और आज भी I have channel into fashion designing, I have a design house जहाँ पर हमारे साथ कारीगर काम कर रहे हैं। सो मैं एक डिफरेंट तरी सो हर एक इंसान अगर ढूंढता रहे क्रिएटिविटी को तो कभी बोर नहीं होगा और खुश रहेगा, शांत रहेगा।
हेलो सर, मेरा सवाल आपसे है कि जैसे कि जब भी हम कोई एक बहुत ही बढ़िया आवाज़ सुनते हैं तो हर एक बंदा एकदम से बोल देता है कि यार ये गॉड गिफ्टेड है।
ओह अच्छा। हम्म हम्म।
तो क्या आपको कभी इस बात पे गुस्सा आया है कि आपको आपकी आप क्या मानते हो कि वो गॉड गिफ्टेड है या फिर वो हार्ड वर्क है?
उस गिफ्ट को अगर ग्लोरीफाई किया जाए, उसमें इजाफा किया जाए, गॉड गिफ्ट तो होती है, मान के चलिए आपका डीएनए हो सकता है आपको कोई आपके दादा मरहूम की आवाज़ ऐसी होगी, मैंने तो नहीं देखा, लेकिन कहीं कुछ होगा। और उसके बाद योर इनबॉर्न इंक्लिनेशन, आपका रुझान कहाँ है, क्या आप इस पर तवज्जो देना चाहते हैं, इस पर और काम करना चाहते हैं? मुझे याद है कि कैसे लगा कि मेरे वालिद साहब जब मैं बन गया तो पहले नहीं मालूम था, तो उन्होंने कहा कि बेटा वो फ़ौज में क्या होता था, टेप रिकॉर्डर नए नए कैंटीन में आए थे, तो उन्होंने एक टेप रिकॉर्डर लिया था, तो उसमें सब माइक्रोफोन में गाना गा रहे थे। होता ना, जिसको नहीं भी गाना आता तो पहली मर्तबा किसी ने माइक्रोफोन देखा हो और उसे ये भी लगा कि इसमें आवाज़ भी भरी जाती है, तो हर आदमी गाना सुना रहा था। मैं अकेला ऐसा शख्स था जो म्यूज़िक जानते हुए भी मैंने शेर सुना दिया, और बहुत छोटा था, फादर बताते हैं शायद सेवन्थ में था या, तो मैंने जब वो पढ़ा तो एक मेरे फादर के फ्रेंड थे जो लिखते बहुत अच्छा थे, उर्दू में लिखते थे वो, तो उन्होंने कहा कि यार इस बच्चे को ना ब्रॉडकास्टिंग में जाना चाहिए, बहुत अच्छी आवाज़ आ रही है। तब यार हम लोग सिख परिवार के लोग, फौज के लोग, अब इंजीनियरिंग बनेगा, डॉक्टर बन जाएगा, ये क्या, तब ये होता था ना। तो इन तमाम चीज़ों के बाद वही बात फिर किसी और ने स्पॉट आउट की, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं अननोइंगली आप उस पर काम कर रहे थे, मुझे लगता है। तो ये बेस वॉइस होना, बैरिटोन होना, ये 50% एक एसेट है, मैं आपको पहले बता दूं। उस पर काम करना, उसको महफूज रखना, संभाल कर रखना, ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। सो, अपने प्रोफेशन को मैंने कभी लाइटली, अपने गले को लाइटली नहीं लिया। नहीं खानी मिर्ची तो नहीं खानी, नहीं सिगरेट पीनी तो नहीं पीनी, क्योंकि मुझे मालूम था कि Shammi Narang तेरे पास और कुछ नहीं है, सो प्लीज इसी से शादी कर।
So I fell in love with this only और इसी को महफूज किया। तो ये जो चीज़ें हैं, जब आप अनलेस अनटिल आप उसको पार्ट एंड पार्सल नहीं मान लेते इस फैसेट को, ये जो खुदा ने आपको दिया है, अब इसको आप पॉलिश कीजिए, इसकी परवरिश कीजिए, इसको पालिए पोसिए, देन आपको लगता है कि आप सही बोल रहे हैं या सही गा रहे हैं या सही पेंटर बन गए, है ना। कोई भी फन कोई भी हो, कला कोई भी हो, पालना पोसना पड़ता है उसे।
गले के ख्याल के लिए वैसे आप क्या-क्या करते हैं?
जी मैं बताता हूँ आपको, आप क्योंकि एज ए स्टूडेंट बहुत बैठे हैं मेरे लिए, मेरे लिए स्टूडेंट है, मेरे बच्चे हैं ये वैसे तो।
जैसे दो चीज़ें आपने बताई। जी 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 बिल्कुल।
दो तीन चीज़ें, जैसे सिगरेट तो मैंने आपको बताया ही। एक बहुत अच्छी चीज़ हमें जो बचपन से सिखाई गई वो सिखाया गया ओम का उच्चारण।
अच्छा।
मैं ज़रूर करता हूँ चाहे कुछ हो जाए, और ओम मैं सीधा ओम नहीं बोलता, मैं संधि विच्छेद की बात करता हूँ। मैं अ उ म में उसे डिवाइड करता हूँ। आप जब भी सुबह उठें एंड सबसे अच्छा जो होता है, आप when you fall in love with a voice, when you are in bathroom, आप कहते हैं ना बड़ा अच्छा बाथरूम सिंगर है, हर कोई गाता बाथरूम में जाके, you know why, एक रेजोनेंस आती है उसमें से, है ना। When you actually hear your own voice, तो 10 सेकेंड अ, 10 सेकेंड उ, 10 सेकेंड माँ, ज्यादा वक्त मत लीजिए। अब मैं आपको बताता हूं उसका बायोलॉजिकल फैक्टर क्या है। जो अ जब आप बोलते हैं that you know like more probably it जो आपके स्टमक मसल्स होते हैं इनको फ्लेक्सिबल करता है, वो उनमें अलग तरह की ताकत भरता है। ऊ, आप बोलिए ऊ तो आपको लगेगा आपकी छाती के ऊपर, लंग्स के ऊपर स्ट्रेस पड़ रहा है आपका। ऊ, the moment you come to माँ, then E N T involve होता है। बट अब उसको स्लाइड करते हैं, ओ, ओ, ये आपका पूरा जो साउंड बॉक्स है आपका, जो आपका साउंड है जब स्पीच में कन्वर्ट होती है तो आपको कोई मुश्किल नहीं होती, क्योंकि आपका रियाज हर ऑक्टेव का हो चुका होता है। And always try to speak in, जिसे हम you know एक तो मध्य सप्तम होता है जिसे हम लोग मिड ऑक्टेव कहते हैं, एक लोएस्ट ऑक्टेव होता है। मैंने कहा कि और कुलदीप कैसे हैं आप,
अब खरज में चले जाओ।
तो आप उसमें जाइए, और कुलदीप कैसे हैं आप, जरा ज़्यादा सेक्सी हो जाएगा, ऐसा मत करिए।
<laughs>
नहीं, मेरा कहने का मतलब है कि अगर आप, मैं अब मैंने कहा, सॉरी बिटिया आपका क्या नाम था मैं भूल गया, हाँ जीशा, आ, तो जीशा, अगर मैंने जीशा को कहना है, आ, जीशा ज़रा बात सुनिए, पर जीशा यहीं बैठी है, मैं क्यों इस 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 प्रॉब्ली इस नोट का क्यों इस्तेमाल करूं?
जीशा।
सो वॉइस अब्यूज नहीं होनी चाहिए सबसे पहले। तो मैं कहूँगा अगर जीशा अगर थोड़ी दूर भी बैठी है तो इतनी जहमत मैं करूं अपनी आवाज़ को बचाने के लिए, मैं थोड़ा पास जाके भी कह सकता हूँ, जीशा आज कहाँ जा रही हैं आप, पर मैं पास जाके कहूं और जीशा आज कहां जा रही हैं आप, है ना, क्यों भाई, ये छोड़िए। और बेटा एक जिंदगी में जरूर आप सबके पास कमाल का हुनर है, सब हर इंसान के पास, आप मॉड्यूलेट सब कर सकते हैं, सभी कर सकते हैं, आपकी दादी नानी चाची बुआ सब। आप देखिए घर में अम्मा है, नौकर को आवाज आती है, छोटू एक चाय लाना, ए, की चाय ले आया तू, चीनी नहीं हैगी, हट ले जा। उसने 10 सेकंड में 4 मॉड्यूलेशन किए हैं बिना ट्रेनिंग के। So you all have that potential, और वो इल्म है आप में, खुदा की देन है आप में। सो बट कोशिश लोएस्ट ऑक्टेव की कीजिए हमेशा। मैं, मैं अपनी आवाज़ को बचाने के लिए मैं बहुत कम वॉइस अब्यूज़ करता हूँ। वॉइस अब्यूज़ के मतलब बिला वर्ज के मैं हाई नोट्स का इस्तेमाल नहीं करता। थिएट्रिकल में करना पड़ता है, थिएटर में होता है ये, क्योंकि उस ज़माने में माइक्रोफोन्स नहीं होते थे, पारसी थिएटर में तो बहुत ही बुरा हाल था। तो ये जो है, जैसे मुझे कुलदीप से बात करनी है तो मैं कुलदीप के पास जाऊँगा, कुलदीप यहाँ आइए, चलिए कहीं चलते हैं। अगर तो मेरे यही नोट्स काम आ गए तो वेरी गुड, लेकिन मैं ये नहीं, आए कुलदीप चलते हैं यार, बड़ा मज़ा आ रहा है, कर मैं सकता हूँ, लेकिन I will not use it. So try, आप लोग ब्रॉडकास्टर बनने जा रहे हैं, एक तो आपको सस्टेनेबिलिटी, बहुत देर तक ठहराव रहेगा आप में, आपकी लंग पावर बनी रहेगी जब आप लोएस्ट नोट पे बात करते हैं। सो ऑलवेज म्यूजिक में भी आपको जब म्यूजिक सिखाया जाता है, पहले लोएस्ट नोट से आपके ये गले के जो क्रैक्स हैं इनको खोला जाता है।
नारंग जो बता रहे हैं मैंने सीख लिया, तो मैं अब इसको यूँ कहना चाहूँगी, कुलदीप के हमारा साक्षात्कार समाप्त हो गया।
हाँ, सो, सो ये जो तमाम बातें हैं, तो बेटा ये इन तमाम चीज़ों का आप ख्याल रखिएगा। एंड दूसरी बात, बस लास्ट बात बताऊंगा, नॉर्मली घर वाले कहेंगे गला ख़राब है तो गरारे कर लीजिए, पर अगर आप ब्रॉडकास्टर हैं तो गरारे मत कीजिए। यूज स्टीम। जब आप गरारे करते हैं अपने वोकल कॉर्ड्स को और स्ट्रेन डालते हैं आप, पर अब जब स्टेन आप स्टीम लेते हैं, आपके वोकल कॉर्ड्स वहीं के वहीं रहते हैं, काम स्टीम कर रही है, आपके वोकल कॉर्ड्स वहीं हैं, पर इन्फ्लेमेट, इन्फ्लेमेशन को कम स्टीम कर रही है। गरारे जब अब आप करते हैं तो आप वोकल कॉर्ड्स को भी स्ट्रेन डालते हैं, वो एग्रावेट होता है।
अच्छा, ब्रॉडकास्टिंग वॉइस और आम वॉइस जो है किसी व्यक्ति की बोलने की, उसमें फ़र्क होना लाजमी है उसको।
जी जी
जैसे कुछ लोग नॉर्मली ठीक बोलते हैं, पर जैसे ही कैमरा के सामने आएंगे तो नमस्कार आज की बड़ी खबर ये, जी, तो वो हार्मफुल है लॉन्ग टर्म में।
बिल्कुल नहीं, नहीं, वो, वो, वो एक्चुअली एक गलत ट्रेंड है, वो गलत ट्रेंड है। मतलब बेसिकली एक बार हो जाएगा, जिस तरह से मैं गज़ल गाना सीख गया है ना, तो मैंने अंदाज वही बना लिया, बात निकले तो मैं लो पे ही कर रहा हूँ हर चीज़, है ना, पर अब उसे अरिजीत का गाना गाना पड़ जाए तो पकड़ा जाएगा। सिमिलरली एक बेसिक नॉर्मल आवाज़ में रहिए, जो गा रहे हैं वो सही है, है ना, या जो बोल रहे हैं वो सही है। तो इतना, इतना ये नहीं है कि साहब मेरी आवाज़ कैसी है, आपका बेसिक प्रेजेंटेशन और आपका जो पंक्चुएशन और मॉड्यूलेशन है आवाज़ चीर के दूसरे तक पहुंच रही है। और पहला जो सबसे बड़ा सबक होता है, Salma ji will agree with me, हमें भी सिखाया गया था, सामने वाला जिस दिन ये कह दे कम अगेन, तो आप अभी तक ट्रेन नहीं हुए हैं, है ना, सॉरी पार्डन, कुछ इसका मतलब आप क्लैरिटी अभी भी आप ओवरलैप कर रहे हैं। यार मैं कल वहाँ गया ना, मैं पागल हो गया, मैं देखा समझ नहीं आया, सिर्फ बात ही क्या हुई यार। आपको बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे,
अक्षर खा जाते हैं कुछ।
हाँ खा जाते हैं, या उनका जो जहन है वो मतलब वो बहुत तेज़ चल रहा है कि कुछ मिस ना हो जाए, इस वजह से बहुत तेज़ बोल जाते हैं, ओवरलैप कर रहे हैं। तो जिस दिन ये आपको सामने वाला घर में भी कोई कह दे कुलदीप यार आराम से बात किया करो यार, समझ तो कुछ आया नहीं, सपोज कीजिए कह दिया, तो अभी आप ट्रेनिंग आपकी होनी चाहिए।
जी। अगला सवाल।
सर मैम नमस्कार आप दोनों को।
नमस्कार।
आ, मैं आप दोनों को आपके यूथ में ले जाना चाहूँगा। आपने सर 1977 का जिक्र किया जब वॉइस ऑफ अमेरिका से सौ का नोट मिला।
जी जी जी
उस दौर में आप इंजीनियरिंग कॉलेज में थे। एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लेंस से इमरजेंसी कैसी बीती, आपसे शुरू करना चाहूँगा, फिर शमा मैम आपसे भी इसी सवाल का जवाब लेना चाहूँगा कि इमरजेंसी को आप दोनों ने अपने नज़रों से कैसे देखा?
जी हमने देखा, हॉस्टल में थे, आ, कहीं ना कहीं बंदिशें हो गई थी, स्ट्राइक्स बंद हो गई थी सबसे पहले तो, है ना। हमारे तो ज़रा से मेस में खाना अच्छा नहीं मिला तो नारे लग जाते थे, तो सब बंद हो गया था ये, है ना। और दूसरी बात ये थी कि एक डिसिप्लिन देखा, क्योंकि डीटीसी की बसों में आते थे, वक्त पे बसें आती थी, वक्त पे ट्रेन्स चला करती थी। और हाँ, ये बंदिश थी, घर में हमेशा कहा जाता था तुमने कुछ भी गलत बात नहीं करनी। अब आप समझ गए, सरकार के अगेंस्ट या सिस्टम के अगेंस्ट ये बातें नहीं करनी, और ये फ़र्क पड़ सकता आपको। और क्योंकि वालिद साहब फ़ौज में थे, उनके लिए और भी ज़्यादा सेंसिटिव था ये मामला, तो घर में ये बात कही जाती थी, और घर में ही नहीं कॉलेजेस स्कूल्स में भी कहा जाता था। तो ये दौर देखा, पर इतना क्या था, छोटा, ज़्यादा देर चली नहीं, है ना, तो बहुत ज़्यादा उसके साथ इस तरह से वाबस्ता नहीं हुए, यादें जुड़ी नहीं बहुत ज़्यादा। कॉलेज में पढ़ना लिखना यही होता था। हाँ, ये था कि आप बिला वजह नारे वारे नहीं लगा सकते थे, ये दौर देखा हमने।
जी।
मैम।
नहीं, नारंग ने जवाब दे दिया इसके, क्योंकि इसके अलावा इसके अंदर और कोई बड़ी बात हम लोगों की ज़िंदगी से रिलेटेड नहीं थी, क्योंकि हम लोग का एक्सपोजर लिमिटेड था, हम लोग नेचुरली आर्ट से जुड़े हुए थे।
हाँ, थी ना।
तो जो नारंग ने कहा कम और बेश, वो सही बात कही उन्होंने।
और क्या था कि फैलाव नहीं था इन बातों का ना, टेलीविज़न बहुत लिमिटेड, रेडियो बहुत लिमिटेड, इस तरह से मतलब आपके व्हाट्सएप वगैरह तो होते ही नहीं थे ना,
जी।
जी।
तो ये था।
हाँ, अगला सवाल।
मैम मेरा सवाल आपसे है।
जी।
मैं बोलने से पहले भी थोड़ा सा सोच रही हूँ कि इसको मैं कैसे फ्रेम करूँ इस सवाल को। हम जब भी बोलते हैं या अपना किया हुआ वॉइस ओवर दोबारा सुनते हैं तो हमें अपनी आवाज़ बहुत इरिटेटिंग लगती है।
हम्म।
समझ नहीं आता कि गलत क्या है या क्या गलत किया, बस वो सुनी नहीं जाती या झेली नहीं जाती। और कुछ दिन पहले किसी दोस्त ने व्हाट्सएप स्टेटस लगाया था कि क्या ये मेरे साथ होता है, तो मैंने रिप्लाई किया कि नहीं नहीं मेरे साथ भी है। तो उन्होंने मजाक मजाक में कहा कि हाँ तुम्हारी तो है ही इरिटेटिंग।
हम्म।
तो वो पिच गलत लेते हैं हम या कहाँ गलती करते हैं जो हम नहीं रियलाइज़ करते। अभी इतने देर से मैं आपको सुन रही हूँ, मैंने दो तीन अलग अलग टोन में सुना, लेकिन सब बहुत प्लीजेंट। क्या आपके साथ भी कभी ऐसा होता था कि आपको आपकी आवाज़ इरिटेटिंग लगे?
नहीं, ऐसा है कि आपने देखा होगा कि हम सब लोगों को अपनी हर चीज़ बुरी लगती है। मतलब हमको लगता है कि हमारी नाक ठीक नहीं है, हमारी आँख ठीक नहीं है। नहीं, मसला सिर्फ इस बात का है जहाँ तक आवाज़ का ताल्लुक़ है, क्योंकि अभी आप जब अपनी आवाज़ सुन रही हैं तो एक रॉ वॉइस सुन रही हैं, आपने उस पर काम नहीं किया है। तो पहली बात तो ये कि आपको या तो ख़ुद आप सीखें या किसी के डायरेक्शन में अपनी वॉइस का मॉड्यूलेशन को आप ठीक करें। आप आ, सुनने के बाद रियलाइज़ करें कि हमने कहाँ गलती करी, क्या मैंने कोई वर्ड तेज़ बोला है या कोई वर्ड को मैंने ठीक से प्रोनाउंस नहीं किया, या आवाज़ मैंने किस किस पिच में रख के मैंने बात की। जैसे अभी नारंग बता रहे थे कि हर बात को कहने का एक तरीक़ा होता है ना, तो हमने कौन सा तरीक़ा इस्तेमाल किया। तो वॉइस को मॉड्यूलेट करना भी आसान काम नहीं, इस पर मेहनत करने की ज़रूरत है। जैसे आप अपनी फ़िज़ीक बनाती हैं, अपने मसल्स बनाती हैं, तो वॉइस को भी आपको बनाने की ज़रूरत है। तो जब आप उस पर काम करेंगी तो आपको अपनी आवाज़ बहुत मीठी लगेगी।
मैम पहले तो मैं यहाँ से घर जाऊँगा और जब अपने मम्मी पापा को बताऊँगा कि मैं Salma Sultan के सामने बैठा था तो पहले तो विश्वास नहीं करेंगे कि उन्होंने टीवी में देखा।
जी।
मैम मेरा सवाल ये है कि हमारे मम्मी पापा के ज़माने में मैंने उनसे बहुत सुना है आपके बारे में, बहुत ज़्यादा सुना है, वो आपकी आवाज़ के, आपके अंदाज़ के मुरीद थे।
जी अच्छा। जी।
मैम मैं पूछना चाहता हूँ Salma Sultan किसकी मुरीद थी अपने समय में?
Salma Sultan
किसकी मुरीद
किसकी मुरीद थी?
किसकी मुरीद हैं?
थी।
थी उस समय, उस समय में
उस समय मतलब आप।
न्यूज़ के कॉन्टेक्स्ट में।
न्यूज़ के अकॉर्डिंग मैम किसी भी जो आवाज़ की बात होती है, एक आपकी आवाज़ गूंजती थी तो पूरा मोहल्ला जुट जाता था, ऐसा मम्मी पापा बताया करते हैं।
आपका नाम क्या है?
मानस।
मानस। नहीं, मानस ऐसा है कि उस वक्त का ज़माना इतना अजीब व गरीब ज़माना था कि हम लोग इन बातों से बिल्कुल वाकिफ़ नहीं थे कि हम क्या इम्पैक्ट डाल रहे हैं, हमारी आवाज़ कैसी है, हम लग कैसे रहे हैं। बल्कि होता यह था कि जब हम न्यूज़ पढ़ के आते थे और कोई कहता था कि आप बहुत अच्छी लग रही थी तो बहुत ताज्जुब होता था। मैं तो जाके दोबारा आईने में शक्ल देखती थी कि वाकई अच्छी लग रही थी। तो वो बड़ा मासूम ज़माना था। तो आ, लेकिन आ, हम क्या करते थे कि हम अपने काम को बहुत अच्छी तरह करने की कोशिश करते थे। अगर हमारा अपीयरेंस है तो उस पर अच्छी तरह, अगर आवाज़ है हम खुद अपने को रिकॉर्ड करके सुनते थे, अपनी टेलीविज़न की रिकॉर्डिंग देखते थे, तो जो सेल्फ इम्प्रूवमेंट था उससे कहीं ना कहीं वो Salma Sultan बनी। और Salma Sultan की खुशकिस्मती कि उनको आप जैसे पेरेंट्स मिले जो हमें सराहते हैं, हम सब लोगों को याद रखते हैं, मेरे व्यूअर्स हैं, दर्शक हैं जिन्होंने मुझको इतना प्यार दिया, तो ये सारी वजह वही है।
जी।
आप दोनों से ही सवाल है और इस बार आप ये मत कहिएगा जवाब दीजिए क्योंकि दोनों के जवाब अलग होंगे।
जी। तो हम दोनों एक साथ बोलें?
नहीं नहीं, अलग अलग आप, और लेडीज़ फर्स्ट तो बिल्कुल आप सबसे पहले जवाब दीजिएगा।
अच्छा, ओके। ओके।
खबरों के पेशे में और आवाज़ के पेशे में लंबे वक्त से आप हैं, तो ऐसी कौन सी वो चीज़ है जो आपको इरिटेट करती है अगर कुछ गलत होता है सुनने में, देखने में, तो वो कौन सी चीज़ है? सबसे पहले मैं आपसे समझना चाहूँगा, किसी को ऐसा गलत बोलते हुए वो कौन सी चीज़ है जो इरिटेट करती है?
मतलब गलत नुक्ता लग गया तो चुभ, क्या चीज़ है जो चुभती है बहुत देख करके जब आप ब्रॉडकास्टिंग देखते
नहीं, जहाँ तक आप एक इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि सुनने, ज़ाहिर है गलत प्रोनाउंसिएशन सुनने में आपको ठीक नहीं लगता, लेकिन एक मैच्योरिटी आ गई क्योंकि आप लोग अब हम इस बात को भी समझ गए कि भाई ये नुक्ता अगर कबाब में न लग के <laughs> जावेद में लग गया है तो ये इनका कसूर नहीं है, तो कोशिश करते हैं कि उसको हम बर्दाश्त करें, लेकिन इतना कोई ज़बरदस्त रिएक्शन नहीं होता क्योंकि कसूर बच्चों का नहीं है।
जी।
सर
आपसे भी यही सवाल।
जी बताइए।
वही चीज़, क्या चीज़ खटकती है, बुरी लगती है, इरिटेट करती है?
आपको क्या चुभता है आजकल के?
नहीं देखिए, एक तो ये मान के चलना चाहिए कि पहली बात तो इरिटेट क्यों कर रहा है, मैं कौन होता हूँ इरिटेट होने वाला, पहले तो ये है, क्योंकि मैं जब घर से निकलता हूँ तो मैं थ्री व्हीलर के पीछे पड़ के निकलता हूँ, अपनी औकात में रहो, वेरी फ्रैंकली। सो बेसिकली ये जो चीज़ है कि क्या मतलब मेरे जैसा ये इंसान खुशकिस्मत नहीं बन सकता कि इसको भी थोड़ी ट्रेनिंग मिल जाए, एक्सपोजर मिल जाए, ताकि जब कल को मिले और बातचीत हो तो दोनों की ज़ुबान दुरुस्त अच्छी हो। तो ये कहना, एक तो इस कॉम्प्लेक्स को हटा दीजिए। मैं मैं कौन होता हूँ स्पॉट आउट करने के लिए कि साहब ये गलत बोल रहे हैं, जब तक एज लॉन्ग एज मुझे समझ आ रहा है। अभी जैसे वो बिटिया जो अभी आपसे पहले पूछ रही थी कि मुझे कई बार अपनी आवाज़ अच्छी नहीं लगती, तो ये बड़ी खुशी की बात है कि वो कम से कम उस मापदंड की तरफ बढ़ रही हैं कि अच्छी आवाज़ क्या होती है या अच्छी प्रेजेंटेशन क्या होती है। इसका मतलब एम है, she wants to touch somewhere. बहुत सारे लोग हैं, 99% लोग ऐसे हैं कि यार शम्मी कौन इन चीज़ों में तवज्जो दे यार, समझ आ गई ना मेरी बात, है ना, तो छोड़ो ना यार, इस पर क्यों मेहनत की जाए। ये बहुत सारे लोग हैं, मान के चलिएगा। मैं मैंने एक सलमा जी उस दिन किसी को कह दिया, अच्छा खासा ब्रॉडकास्टर था, तो उसने कहा उसके बावजूद भी यह हुआ। मैंने कहा बेटा यहाँ भी लगा लो या बावजूद लगा लो, इसके बावजूद ये हुआ, बावजूद अपने आप में भी है, और बहुत कॉमन है ये कि हम लोग बावजूद के बाद भी भी लगा देते हैं, है ना। तो जब आपने बावजूद लगा दिया, इसके बावजूद ये हुआ, इसके बावजूद भी ये हुआ, ये आम, तो यार तेरे को समझ आ गया ना, तेरे को मेरे भी लगाने का बिल आया क्या? नहीं आया यार अब। तो ये एक ये भी है। लेकिन I am very happy कि हम इससे पहले ये कहें कि आपको इरिटेट क्या करता है। सबसे अच्छी बात है कि आपको खुद को क्या इरिटेट कर रहा है। जब आप सुनते हैं कि यार अच्छा, ये हर एक कलाकार के साथ होता है, वो हर क्रिकेटर के साथ भी होता है, कलाकार के साथ भी होता है। काश यार मैं एक पारी और मिल गई होती ना मुझे, I could have played better. मेरी रिकॉर्डिंग चली जाती है, बड़े बड़े उसमें तालियां भी बज गई, सब कुछ हो गया, बड़े बड़े लाइट एंड साउंड शोज देख लिए, अप्रिशिएट भी कर दिया लोगों ने। बिलीव मी, घर आके लगता है यार ये जो जुमला था ना, ये सेंटेंस को मैं और अच्छा बोल सकता था। क्योंकि कोई मापदंड रोज आपके जैसे जैसे आप तरक्की करेंगे वैसे वैसे यार्डस्टिक भी आपकी बढ़ती चली जाएगी। तो दूसरे से इरिटेट होने से पहले खुद से इरिटेट होना सीखिए। तो वी ऑलवेज, मतलब आप आइए, बातचीत कीजिए। अब जैसे वो बिटिया बोल रही है तो इसको भी वो आउटलेट नहीं मिला कि and I am you are absolutely all welcome. हाँ, मतलब सबसे पहला जो काम होता है, कोई अगर आपको सही कराए ना बेटा, वो आपके लिए सबसे बड़ा ट्रेजर है। बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई साहब कौन आया आप सिखाने वाले, पर अगर मैंने किसी को कह दिया बेटा वो आपने ना कल, जैसे बिटिया ने कहा मेरे से गलती हो जाती है, तो मैं होता कहता बेटा नहीं बेटा आपसे गलती हो जाती है, है ना। तो यहाँ अगर मैं ठीक करता, या तो ये नाराज़ हो जाती मुझसे, आप कौन होते हैं मेरी गलती को गलती कहने वाले, है ना। बट नहीं, आपने सिखाया, शिल नोट डाउन, है ना। या आपने बहुत सारे ऐसे हैं, मैंने एक मर्तबा मरणोपरांत को, पोस्थुमस जो होता है उसको मरणोपरांत बोल दिया, तो बहुत अच्छे गुरु थे, वो सिखाने बेटा देखो पहले समझो मरणोपरांत से प्रांत बना है, पर प्रांत जो होता है वो रीजन होता है, प्रांतीय भाषा, ये तो समझ आया। अनलेस अनटिल कोई इस तरह से आपको नहीं समझाएगा, हर एक शब्द का एक अर्थ है, उसके पीछे एक बैकग्राउंड है। तो ये तमाम चीज़ों को जिस दिन आप इसमें इन्वॉल्व हो जाएंगे, और आप you are most welcome to send a message to Kuldeep की ये भाई शमी जी से प्लीज़ ये डायरेक्ट भी भेजिए मुझे।
तुमने मेरी तरफ क्यों इशारा किया?
हाँ,
पहले तुमने मेरी तरफ क्यों इशारा किया?
मैंने डर गया कि कहीं आप मेरे थ्रू तो नहीं मांगना चाहते सब कुछ, है ना। So that's the thing. So ये आप किसी को तो आपको कोई बताएगा ना। So if you feel we can correct you, you are most welcome.
मतलब ये आपको अनरिटन इनवाइट कर रहे हैं कि आपको जिस जिसको अपनी वॉइस ठीक करना हो इनके स्टूडियो चला जाए।
नहीं नहीं, मत जाइए स्टूडियो मत आइए, आप उस इन, इनके पास आइए, इनको बोलिए कि मैंने नहीं नहीं आपकी मैंने ये किसी कैसे भी किसी आप you most welcome to come to my studio यार, मेरे बच्चे हैं आप लोग, you are most welcome, कोई ऐसी बात नहीं है।
तो फिर क्यों नहीं? ये तो खुद आएंगे, ये तो खुद तुम्हारे पास आएंगे।
लेकिन आप चाहें आप नहीं आ सकते, आप मसरूफ़ हैं, पढ़ना लिखना है आपको, व्हाट्सएप पे वॉइस रिकॉर्ड किया, नंबर है मेरा, आप भेजिए कि सर मैंने ये रिकॉर्ड किया है, क्या इसमें इम्प्रूवमेंट हो सकती है या इसमें क्या खामी थी, क्या इसको और बेहतर किया जा सकता है। That's the only thing. और क्या है।
और जब वो वॉइस बिल्कुल फाइनल अच्छी इम्प्रूव हो जाए तो सबसे अच्छी रिकॉर्डिंग फिर मुझे भेजिए, फिर मैं उस पर लाइक्स और आपको हार्ट्स भेजूंगी। ठीक,
<laughs> हाँ,
नमस्कार मैम, नमस्कार सर।
नमस्कार।
आ, मतलब भाषा पर और उच्चारण पर इतनी सारी चीज़ें आप लोगों ने बताई कि वो हम लोगों के लिए सीखने के लिए बहुत कुछ है। लेकिन मेरे साथी ने एक सवाल पूछा था उससे अलग, 77 इमरजेंसी को लेकर। 83 के दौर में भी आप लोग न्यूज़ रूम में रहे होंगे। 83 में भारतीय टीम विश्व कप जीती। 2011 के बाद के हम सब बहुत सारे यंगस्टर लोग हैं जिन्होंने 2011 का न्यूज़ रूम का माहौल भी नहीं देखा। 83 में वो क्या माहौल था जब आप दोनों ही लोग वहाँ पे वो न्यूज़ रीड कर रहे थे, या जब भारतीय टीम ने विश्व कप जीता वेस्ट इंडीज़ में? और दूसरी चीज़, बस एक छोटी सी चीज़ जो मेरा प्रेम है सिनेमा को लेकर, 77 एटीज़ के दौर का वो अदाकार या अदाकारा जो आप लोगों को लगता हो कि उनके लिए अलग ही पागलपन था, मतलब उस ज़माने में, शायद आज वो पागलपन हम लोग सड़कों पे नहीं देख पाते, उस तरीके की चीज़ें नज़र नहीं आती जो आप लोगों ने कभी देखा हो।
हमारे इतना एक्चुअली एक तो ये था 83 में एक्साइटमेंट तो देखो थी, बहुत बड़ी अचीवमेंट थी वो तो, और सिर्फ एक्साइटमेंट मेकअप रूम या स्टूडियो तक नहीं रही थी, वो घरों में बाहर जाकर महीनों तक इसकी तूती बोलती रही और यही जिक्र होता था कि कपिल ने क्या किया और गावस्कर ने क्या किया। तब मालूम पड़ा कि मतलब, मतलब क्रिकेट में सही मायनों में पहली मर्तबा, माफ़ कीजिएगा, उस ज़माने में क्रिकेट में जो घर की महिलाएं होती थीं वो खफा रहती थीं कि यार आप ये क्या कान से कमेंट्री सुनते रहते हैं, what is so special about cricket यार। और आज भी शायद बहुत सी जो अम्मा हैं वो अभी भी कहती हैं भाई बस करो, ये बैट बल्ला देखते रहते हो तुम, ये, ये क्या बॉल बल्ला देखते रहते हो। तो वो पहला एक ऐसा मौका था, एक ऐसी शुरुआत थी, एक ऐसा आगाज़ था जिसमें ख़वातीन भी इन्वॉल्व हो गई, उनको भी अच्छा लगना शुरू होगा, उनको मालूम पड़ा कि ये कपिल देव भी क्रिकेट का हीरो है, है ना। तो मॉडलिंग जैसे ज़्यादा बढ़ गई, स्पोर्ट्स पर्सनालिटीज़ को लेकर ब्रांड एम्बेसडर बनना शुरू हो गए। तो वो जो चलन चला है 83 सिर्फ आपके, it was not feather to your cap only, कि कंट्री को सिर्फ एक इतना अच्छा मुकाम हासिल नहीं हुआ, बल्कि उससे बहुत कुछ बदला भी। सबसे बड़े बदलाव यही आया कि जो हमने घर की जो औरतें थीं वो जुड़ना शुरू हो गई। तो पूछती थी आज भाई वो कब हो रहा है ऐसा मैच, है ना। जिनको टर्मिनोलॉजी नहीं आती थी कि इसको स्लिप कहते हैं या इसको गली कहते हैं, वो नहीं आता था, वो अलग बात है। फिर खैर दौर भी बदलते गए, फॉर्मेट्स बदलते गए, वो अलग बात है, लेकिन इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया था। तो वो एक 83 में बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, नॉट ओनली कि हम क्रिकेट का कप जीते,
आप फेवरेट अदाकारा बता दीजिए उस दौर की, फिर मैम से बस अदाकार का नाम मैं जानना चाहूँगा।
नहीं, एटी थ्री, एटी थ्री की अदाकार नहीं, आप उससे पहले की पूछिए। मेरी तो फेवरेट अदाकारा मधुबाला हैं, तो वो उस सन में भी रहेंगी और वो हमेशा रहेंगी।
हाँ देखिए वही था, मधुबाला तो नेचुरल
मधुबाला एटी थ्री में भी, उससे पहले भी, उसके बाद भी।
मेरे लिए स्मिता पाटिल थी, बहुत अच्छी, शबाना आजमी और स्मिता पाटिल, कि वो दौर शुरू हुआ था एक पैरेलल सिनेमा का। तो like I always use to like, तब मेरे फेवरेट एक्टर अगर आप पूछेंगे तो ओम पुरी बहुत पसंद थे मुझे, है ना। तो मतलब ये जो आए, तो ये अमिताभ बच्चन एक मासेस का हीरो था, लेकिन when it comes to acting, Rajesh Khanna को भी हम कहते थे star, but as an actor तब नसीरुद्दीन शाह, ओम पुरी, पंकज कपूर, हाँ, तो ये जो लोग होते थे इनको लाइक आई अपने हर की अपनी पर्सनल चॉइस होती है, सो हम मेरा रुझान उस तरफ था ज़्यादा। तो जैसे अभी तक फिल्में याद है, निशांत, अंकुर, ये जो तमाम फिल्में हुआ करती थी, है ना, तो ये वो दौर ठीक था, black and white था, अर्ध सत्य, तो ये फिल्मों को हम ज़्यादा पसंद करते थे।
बहुत शुक्रिया आप दोनों का, Salma Sultan जी और Shammi Narang जी, आपने समय दिया। पर क्लोजिंग आज कुलदीप सरदार नहीं करेंगे आप दोनों के रहते हुए।
<laughs>
तो यहाँ पे एक जी, बस एक एक, एक लाइन।
हम लोग करेंगे मैं इस वक्त lallantop के स्टूडियो में हूँ। यहाँ पे एक साक्षात्कार हो रहा है और मुझे बहुत प्रसन्नता है कि उस साक्षात्कार में कुलदीप जी ने और बच्चों ने हमसे बहुत अच्छे प्रश्न पूछे और हमने उसके पूरी ईमानदारी के साथ जवाब दिए। इसके साथ ही समाचार समाप्त होते हैं। नमस्कार। काटते चलिए, मेरा हो गया।
आप कुलदीप एक वो कलम देना ज़रा।
कोई बेहतर कलम है क्या?
हम्म, चलेगा चलेगा, दे दीजिए।
नहीं नहीं, कोई भी दे दीजिए, ये मैं इससे बेहतर डिजर्व भी नहीं करता। <laughs> lallantop की मेट्रो में आप सभी का स्वागत है। अगला स्टेशन lallantop मजेदारपुर है। खुशहाली के दरवाजे चारों ओर से खुले रहेंगे। मजा लेने के लिए जहां से चाहें उतर जाएं, जहां से चाहे चढ़ जाएं। बस दुआ यही है कि lallantop हमेशा इसी तरह बना रहे और लोगों की दुआएं बटोरता रहे। इसी के साथ समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।